जरा आपके basics को हिलाया जाए yes, eye lens induction in vertebrates, ठीक है vertebrates में हम eye lens induction को पढ़ने वाले हैं vertebrates कौन से organism होते हैं obviously, obviously, जिसमें की backbones पाए जाते हैं या फिर skeleton structures पाए जाते हैं उनको हम vertebrates के category में डालते हैं तो उनी organism में हम mainly lens के induction को समझने वाले हैं okay, तो यह एक बड़िया सा picture है जो कि आपने अपने 12th level के at least book में तो जरूर देखा होगा 11th, 12th level में आपने एक proper eye का structure देखा होगा जिसमें की cornea होता है, retina होता है, lens होता है ठीक है? आज हम इसी lens की बात करने वाले हैं यह जो lens बना है जो कि एकदम transparent होता है और अक्सर लड़ियां जो है, उस transparent lens को जो है colorful lens में convert करने की कोशिश करती है by applying some artificial lens तो वो जो lens है न साय उसी का कमाल है, ठीक है? तो इसी lens को जो है आज हम पढ़ने वाले हैं तो तब basics से शुरू कर रही हूँ, ठीक है? Most basic part of embryonic vertebrate eye include the retinal pigmented epithelium, the neuronal retina and the lens और हम इसी lens के बारे में बात कर रहे हैं जो basic part होता है आई का वो होता है pigmented epithelium, retina and lens और हम इसी lens की बात करने वाले हैं while the retinal pigmented epithelium and neural retina arises from the central nervous system and the lens which start out as a lens placard is derived from the non-neural ectodum तो जो यहां पर यह retina है और साथी साथ pigmented epithelium है वो central nervous system से arise होता है जबकि जो lens है वो actual में non-neural ectodum से arise होता है अब यहां पर word आया ectodum अब यहां पर आप थोड़ा connect कीजिए किसके बारे में हमने परा था ग्यास्चुला स्टेज में तीन germ layer form होता है ectodum mesodum and endodum तो आपको याद होगा कि इन ही तीनों germ layer से मिलके हम बने हैं हमारी जो lens है वो ectodum से मिलके बनी है इसी के बारे में हम पढ़ने वाले हैं तो जो lens है वो actual में ectodum से मिलके बनी है lens placard does not form neurons rather it forms the transparent lens that focuses incoming light on to the neural retina तो जो lens है lens बनने का जो process होता है वो actual में क्या होता है माल लीजे ये एक ectodum है ऐसा पतला सा ectodum है इसको कुछ signaling मिलती है जिसकी वज़े से ये पतला सा ectodum क्या हो जाता है मोटू बन जाता है कुछ ऐसा ये जो इतरा थिक हो गया है इसी को हम बोलते हैं क्या that is lens placard और यही lens placard आगे चलके lens बनाने में participate करता है तो lens placard जो है neuron नहीं बनाता है इसका main काम होता है transparent lens को बनाना और जब light हमारे lens पर पड़े ठीक है तो उसमें processing करना ताकि हम कीजों को proper धंग से visualize कर सके fine अच्छा एक और चीज बता दूँ जो की अकसर देखा जाता है कुछ बच्चे यहां पर geology वाले होंगे ठीक है और वो घुमा फिरा के जो है इसमें पूरे जितना geology उन्होंने सीखा होगा वो सब लगा देंगे तो मेरे आप से दर्खवास्त है कि यहां पर हम anatomy नहीं पढ़ रहे हैं हम यहां पर development पढ़ रहे हैं lens का खाली तो वो जो बच्चे अपना दिमार लगाते हैं तो बच्चारे बाती सारे बच्चे confused हो जाते हैं ठीक है तो फिर दिक्कत हो जाती है क्योंकि वो बच्चे फिर higher level पर नए नए words बोलना शुरू कर देते हैं और दूसरे बच्चे विचारे inferior feel कर लगते हैं कि यह क्या क्या बोल रहे हैं मुझे तो ऐसा कुछ पता नहीं है तो क्रिप्या वैसा काम मत कीजेगा क्योंकि हम अगेन मैं क्या रही हैं मैं अनाटॉमी नहीं पढ़ रहा हैं we are not studying the human physiology here हम developmental biology पढ़े हैं जिसमें हमारा main target है lens का और क्योंकि lens बताना है तो मुझे आपको आंखे दिखानी पढ़ेगी मेरी वाली आंखे नहीं यह वाली आंखे हैं तो इसलिए सब कुछ बढ़ा है कि कौन से पार्ट होता है और हम किस पार्ट को deal करने वाले हैं तो उनके अंदर जो जुआलीजी वाला जीन होता है ऐसा होता है जब मैं प्लांट पढ़ाती हूं तो बाटनी वाले जो बच्चे होते हो अपनी बाटनी वाली जीन्स उचाल उचाल के कमेंट सेक्शन में डाल देते हैं और जब यह पढ़ाती हूं तो जुआलीजी वाले बच्चे अपना उचाल उचाल के कैसे होता है हमने छोटा सा चीज डिसकस किया कि actually vertebrate eye दिखती कैसे है इसमें हमारे पास दो टाउम आया पहला टाउम कि आखें एक्टोडर्म से मिलके बनती है और दूसरा lens placard ये word आया हमारे सामें उम्मीद करते हूं अभी तक कोई doubt नहीं रहा होगा अब थोड़ा सा और basics क की तरफ बढ़ते हैं जो vertebrate eye का जो initiation होता है mainly उसकी morphogenesis जो होती है याई जब eye बनने की जो शुरुवात होती है वो किससे होती है paired region of brain bludges से जो की बाहर की तरफ निकल रहे होते हैं ठीक है paired region of brain bludges out and approach the surface ectoderm of the head तो होता क्या है मा लीजिए ये हमारा head है ठीक है ये जो है ectoderm है और ये हमारा brain का हिस्सा है तो brain का जो हिस्सा होता है न वो क्या करता है वो बाहर की तरफ bulging out होता है bulging out यानि ये है मेरा हाथ और मैंने ऐसा मुका बना लिया तो मुक्का बराने के वज़े से क्या हुआ, यह जो मेरा हाथ का पूरा पार्ट है, वो बाहर की तरफ structure और form में आने लगा, bulging out का मतलब होता है, बाहर की तरफ बाहर आना, ठीक है, तो यह इस तरीके से जो है, यह ऐसे bulging होने लगता है, इसका, दोनों जगा एक जैसा हो रहा है, इसलिए हम बोलते हैं, paired region जो है, brain का, वो bulge out हो रहा है, और यह किसकी तरफ जा रहा है, जा रहा है, किसकी तरफ, ectodorm की तरफ, तो हम कहते हैं, it is approaching the surface ectodorm, यहाँ पर ectodorm को हम surface ectodorm कह सकते हैं, head ectodorm कह सकते हैं, तो confuse मत होईएगा, ठीक है, again I am writing here, हम यहाँ पर ectodorm को दो-तिन नाम से बुलाएंगे, हम यहाँ पर ectodorm को surface ectodorm भी कहेंगे, हम इसको head ectodorm भी कहेंगे, तो confuse मत होईए, कि माम कभी आप surface ectodorm बोल लिए हो, कभी आप head ectodorm बोल लिए हो, और इसको हम normally ectodorm भी कह सकते हैं, तो confuse नहीं होना है, so again I am repeating, कि जो paired region होता है, brain का, वो bulging out होता है, और वो ectodorm की तरफ, approach कर रहा होता है, ठीक है, head ectodorm क्या है, यह जो यहाँ पर head ectodorm है, यह वाला part, यह ectodorm क्या है, यह ectodorm competent है, competent यानि capable है, इसके लिए to respond to the paracrine factor made by these brain bludges, और यह जो brain की bulging out होके जो structure बना है ना, इसको हम एक और नाम देते हैं, जिसे हम कहते हैं क्या, optic vesicle, यह जो brain की bludging हुई है, bulges out form हुए हैं, उनको हम optic vesicle कहते हैं, और ectodorm जो है, ectodorm competent होता है nature में, इसी लिए future में, जब यह bludges ectodorm को, कोई paracrine signaling factor भेजते हैं, तो यह ectodorm उन signaling factor को receive कर लेता है, और इसकी यही receive करने की capability इसको competent बनाती है, and head ectodorm receiving this paracrine factor is induced to form lens of the eye, और यह head ectodorm जब competent होके, यह सारे signaling factor को receive कर लेता है, तो आगे चलगी यही head ectodorm induced होके lens में convert हो जाता है, इसलिए हमने कहा था, कि यहाँ पे जो lens बनेगा, उसका nature होगा ectodorm, although the lens specification is defined much earlier, during the neural plate stage, actual में lens बनने का जो specification होता है, वो neural plate जब बन रही होती है हमारी, तभी से ही शुरू हो जाता है, the lens differentiation gene are induced in a non-neural head ectodorm cell by the optic vesicle, और जो lens को आगे चलके differentiate करवाएगा जो gene, जो उसे functional देगा, वो सारे gene जो है, optic vesicle के दुआरा head ectodorm में activate किये चाते हैं, यानि अगर हम ध्यान दे, तो यहाँ पे हमारे पास दो main player आ गये हैं, मैं एक बार connect करती हूँ, ताकि जो बच्चे थोड़े बहुत confuse हो रहे हैं, उनको, उनका confusion जो हैं, दूर हो जाया, तो कहानी क्या चल रही है, यहाँ पे देखिए, कहानी यह चल रही है, कि मारे पास दो part है, एक है क्या, ectodorm, ठीक है, और एक क्या है, bludges of brain, जिसने हम क्या नाम दे रहे हैं, optic vesicle, तो होता क्या है, एक्चुल में, कि यह जो optic vesicle है, वो ectodorm को, कुछ paracrine factor भेजता है, paracrine factor भेजता है, और यह ectodorm क्या करता है, यह उस paracrine factor को, receive करता है, because, यह ectodorm जो है, competent है, तो यह ectodorm, जब इस paracrine factor को receive करता है, तो यह क्या हो जाता है, यह induced हो जाता है, induced to form, induced to form, lens, और आगे चलके, यह ectodorm lens बनाता है, ठीक है, आभी तक उमीद करती हूं, सब कुछ clear हो रहा होगा, कहीं कोई confusion नहीं होगा, तो वही बोला जा रहा है, कि, जब lens का specification होता है, neural plate stage पे, उस time पे optic vesicle, optic vesicle जब यह paracrine factor को भेजता है ने, अक्टोडर्म में, तो actual में उसको induce कर रहा होता है, और किस चीज के लिए induce कर रहा होता है, gene का activation करवाता है, for lens formation, lens formation and differentiation, कौन करवाता है, optic vesicle के दोबारा, जो signaling भेजी गई है, एक्टोडर्म को, तब जाकि उस एक्टोडर्म में, ऐसी gene activate होती है, जो कि lens का formation करवाएंगी, और उसका differentiation करवाएंगी, ओके, more about the prospective lens cell, secret paracrine factor, that instruct the optic vesicle to form the retina, और उसके बाद क्या होता है, देखे जारा, अब एक और signaling चल रही होती है, अब यहाँ पे जो एक्टोडर्म है, अब वो क्या करती है, अब वो कुछ paracrine factor secrete करती है, वो paracrine factor क्या करती है, अब optic vesicle को signaling देती है, किस टाइप की signaling, कि भाई मैं तो lens बन गई, अब तुम जो है, रेटीना बनाना शुरू करो, तो इस तरीके से जो है, optic vesicle कुछ paracrine factor, एक्टोडर्म को भेजती है, जिससे एक्टोडर्म lens बनता है, उसके बाद जब एक्टोडर्म, जो हैं, कुछ paracrine factor, optic vesicle के लिए भेजता है, जिसको receive करके, optic vesicle के पास information आते हैं, रेटीना बनाने का, तो यह बोला है, moreover the prospective lens cell, जब lens बनने लगती है, तो उस ताइम पर paracrine factor, सिक्रीट करती है, जो optic vesicle को instruct करती है, रेटीना बनाने के लिए, कौन सा पार्ट देखिए, यह है रेटीना, यह वाला पार्ट, यह जो यहाँ पर arrow डाला है, this is a retina, तो lens जब बनने लगती है, तो retina बनाने के लिए, signaling करती है, किसको, optic vesicle को, thus the two major part of eye, co-construct each other, आपके दो main part होते हैं, lens और retina, वो दोनों क्या कर रहे हैं, वो एक साथ, एक दूसरे को बना रहे हैं, और इस तरीके से, lens भी बन जाती है, retina भी बन जाती है, तो जो process यहाँ पर काम करता है, वो होता है क्या, that is paraclion interaction, and reciprocal paraclion interaction, ठीक है, यह आपके बुला, I form from the reciprocal paraclion interaction, इस तरीके से जो complete आई होती है, वो paraclion interaction, reciprocal paraclion interaction से form होती है, अब paraclion interaction क्या हुआ, paraclion interaction तो सभी को पता है, right, क्या है paraclion interaction, A ने paraclion factor भेजा, किसके लिए, B के लिए, और B ने वो paraclion factor, receive करके, respond कर दिया, इनके बीच में distance कम था, ठीके, लिगेंड और रिसप्टर के वेसोस पे signaling हुई, यह था paraclion interaction, reciprocal paraclion interaction क्या होगा, कोई मुझे बताएगा, हाँ, अजी, what is reciprocal paraclion interaction, जो पहले respond किया था, अब वो क्या करेगा, अब वो sender बनेगा, और जो sender था, वो अब responder बनेगा, यानि अब क्या होगा, अब यह जो है, यह paraclion factor भेजेगा, किसके लिए, A के लिए, और अब A रिस्पॉन्ड करेगा, बिलकुल, उल्टा रोल प्ले करते हैं, जैसे teacher's day पे school में, पूरे साल teacher लोग teacher, teacher मता में तो, teacher लोग teacher ही बनते हैं, teacher हमें पढ़ाते थे, because they are teachers, लेकिन teacher's day पे, school time में क्या होता था, पता नहिं, आप लोगे time में हुआ है, हमाई time में होता था, कि teachers day के दिन, student teachers बन क्या दे थे, और teachers रिलाक्स करते थे, अर उनके सारे, जो भी periods बगईरा होते थे, वो सारे periods बगई लोग लेते थे, और लगे लगे छोटे-छोटे बच्चों की क्लासिस में जाकर तो टीचर्स दे के दिन पुरा रेसीप्रोकल वारा काम हो जाता था कि स्टूडेंट टीचर बन गया तो यहाँ पर क्या होगा अब मैं अगर इसको आई के सेंस में लूँ तो आक्चुल में क्या हो रहा है यहाँ पर कौन था यहाँ पर था अप्टिक वैसिकल अप्टिक वैसिकल ने पारागर्ण फ्राक्टर भेजा किसके लिए एक्टोडॉम के लिए और एक्टोडॉम ने रेस्पॉंड किया किस फॉर्म में लेंस बन कर रेसिप्रोकल में क्या होगा रेसिप्रोकल में जो है अब सेंडर कौन बन जाएगा that is ectodorm या फिर आप इसको lens कह सकते हैं क्योंकि अब ये lens बन चुका है अब ये lens परागन फाक्टर सिक्रीट करेगा किसके लिए optic vesicle के लिए और optic vesicle क्या करेगा that is retina बनाने के लिए signal लिएगा बताइए समझ आया ये इस दिस क्लियर गाईज हाँ जी बिल्कुल वो भी दिन क्या दिन थे सही बोला आपने इस दिस क्लियर ग्रेट चलो यानि सबकों समझ में आ रहा है अच्छा तो लास्ट वला पॉइंट हम लेंगे लास्ट वले पॉइंट से एक प्रॉसस ले लेते हैं ये जो हमने यहां नाम दिया है दूरिंग नूरल प्लेट स्टेज अभी नूरल प्लेट स्टेज क्या होता है यहां पे रोके क्या अभी यह वहला point हमारा Hold پै है । यह जो हम समझ लेते हैं तो होता क्या है अच्छन में लेखे जब भी किसी भी organization का जनम होने वाला होता है थेक है तो अब पहले उसका organogenesis होगा यानि पुरे organ body में बनेंगे तो होता क्या है, fertilization होआ, zygote formation होआ, फिर mollula stage आया, blastula stage आया, gastulation stage आया, gastulation stage के बाद, neurulation stage आता है, और इसी neurulation stage में एक neural plate पाई जाती है, कुछ ऐसी, ये neural plate आगे चलके neural tube में चींज हो जाती है, तो ये रगी neural plate और ये neural plate देखिए किस तरीके से fold हो रही है और एक neural tube बना रही है, ये देखिए ये पुरा neural tube में convert हो गई ये जो neural tube है, ये आगे चलके central nervous system बनाती है ये जो neuralation stage था ना, इसी neuralation stage पे mainly eye का development होता है तो neuralation stage क्या होता है the folding process of vertebrate embryo which induces transformation of neural plate to neural tube यानि vertebrate embryo में एक ऐसा process होता है, जिसमें कि neural plate जो है transform होके neural tube में बदल जाती है, ऐसे process को हम neuralation stage कहते हैं, और इसी stage में यानि इस new relation stage में ही eye lens का भी induction start होता है eye जो है, eye एक बहुत ही specialized extension है brain का, क्यूंकि आप देख रहे हैं brain से जो bulging out हो रहा है वही bulging out structure जो है आगे चलके eye lens का formation कर रहा है और वही पे eye बनती है तो इसलिए कहा जाता है कि eye जो है brain का एक specialized extension है और optic vesicle और ectoderm किस में मदद करते हैं eye lens के development में मदद करते हैं ये एक बहुत ही basic slide है लेकिन ये basic slide आपका बहुत कुछ जो है clear करती है अब हमारे पास जो ये neural tube आया है आप सोचोगे कैसे कैसे connect होगा देखिए पहले आपास neural plate था अब ये neural tube बना है neuralation process में अब ये जो neural tube आया है ना इस neural tube के दो पार्ट होते हैं anterior part neural tube का और posterior part anterior यानि आगे वाला पार्ट posterior यानि पीछे वाला पार्ट anterior वाला पार्ट जो होता है neural tube का वो आगे चल के brain बनाता है और posterior वाला जो पार्ट होता है वो spinal cord बनाता है ये जो brain का पार्ट बनता है ये हमारा interest वाला area है क्योंकि इसी brain के part में जो है आगे चल के bulging out होता है और वो आगे चलके eye बनाने का काम करता है ये जो brain वाला area है वहाँ पे बहुत से transcription factor एक्सप्रेस होते हैं जैसे की हो गया noggin, pack 6, 6-3, rx1 ये सारे factor क्या करते हैं? उस brain वाले area में एक eye field का specification करते हैं eye field यानि एक ऐसा field जहां पे आखे बनेंगी अब आप में से कोई ऐसा तो है नहीं जो बुले मैं मेरी आखे मेरे पेट से लटक रही है या मेरी आखे मेरे कंदे पे हैं मेरी आखे जो हैं मेरे गर्दन के पास है ऐसा नहीं है सबकी आखे एकदव proper जगे पर हैं जो की है चेहरा और हेड और चिन के बीच में जो एरिया आता है वहाँ पर है तो आखे यही पर क्यों बनी यहाँ पर क्यों नहीं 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 बनी यहाँ पर यहाँ पर यह आखे बनी है वही एरिया आ आई फील्ड होगा और आई फील्ड वही एरिया होता है जहां पे यह factor express होता है जैसे कि cricket खेलना है तो आप kitchen में जाके cricket नहीं खेलोगे या bathroom में जाके cricket नहीं खेलोगे आप cricket ground में जाओगे क्रिकेट ground एक cricket का field है वही पे वो game खेला जा सकता है और कहीं पी वो game नहीं खेला जा सकता है because वहाँ पे आपको जो भी चीज requirement होती है उस game को proper धंक से खेलने के लिए वो सबी चीज़ें open ground में available होती है similar basis पे पूरी body में जो है mainly head ectodermal area में एक ऐसा area होता है जहां पर eye field बनता है due to the collaboration of all these paracrine factors और वो eye field बहुत ज़रूरी होता है पहले जगे decide होती है कि आँखे कहां बनेगी उस जगे को decide करने में ये सारे transcription factors का important role हो सकता है तो मैं उमीद करती हूँ कि आपको ये चीज समझ में आ गई होगी कि कैसे हम relate कर रहे हैं अजय जी हमने कहा था बेसिक डील करें अभी इस बेसिक में कितना फास्ट बढ़ा हो is this clear to everyone ये बेसिक समझ में आ गया कि new relation के साथ eye का development कैसे connected है इसलिए ये statement यहां पे कहा गया था that is your during neural plate stage जो है maximum जो lens का specification होता है वो देखा जाता है is this clear to everyone and last हमारा आज का statement है the head ectoderm is the only region competent to respond to the optic vesicle पूरी body में head वाला head को बनाने वाला जो ectoderm होता है सिर्फ वही head ectoderm competent होता है optic vesicle को respond करने के लिए यानि optic vesicle जो signal देगा उस signal को receive करके respond करने के लिए सिर्फ head ectoderm काफी होता है उसके अलावा और कोई अरिया उसके लिए respond नहीं करेगा जैसे कि if optic vesicle from xenopus levis embryo is placed in the underneath head ectoderm in the different part of head from where the frog optic vesicle normally occur the vesicle will induce the ectoderm to form the lens tissue यानि head ectodermal area में कहीं और पे जो है मालीज़ head ectodermal area जो हैं जहां पे specific eye बनता है वहां तो बनेगा ही बनेगा लेकिन अगर in case मालीज़े आप head ectoderm को different head के part में अगर transplant कर देते हैं और वहां भी अगर optic vesicle है तो उस part में भी eye lens का formation हो जाएगा लेकिन अगर मालीज़े अगर trunk ectoderm में trunk ectoderm को अगर आप optic vesicle से induce करवाते हैं तो trunk ectoderm जो है respond नहीं करेगा optic vesicle के लिए और वहां पे eye lens का induction नहीं होगा trunk मतलब कि head को छोड़के जो body part है अगर वहां के किसी body part के ectoderm को अगर आप optic vesicle से induce करवाएंगे तो वो ectoderm optic vesicle के लिए response नहीं देंगे क्यों क्योंकि head ectoderm को छोड़के कोई और ectoderm competent नहीं है optic vesicle से आ रहे हुए signal को receive करने के लिए ये एक बहुत जादा important point है जिस पे आपका maximum eye development depend करता है कि head ectoderm ही सिर्फ competent रहेगा optic vesicle से आने वाले signal को response देने के लिए कोई और area का ectoderm response नहीं देगा is this clear to everyone तो कल की class जो हमां तक हमने की थी उमीद करती हूँ आपको याद होगा जिसमें कि हमने जो है vertebrate में eye lens का induction कैसे होता है या eye lens का formation कैसे होता है उसके बारे में हम बात कर रहे थे जिसमें कि हमको जानने को ये मिला था कि जो eye lens है वो ectoderm से बनी होती है यानि ectoderm से derive होती है eye lens ectoderm को हम जो है surface ectoderm या head ectoderm के नाम से भी जान रहे थे ये basics हमने deal किया था साथी साथ हमने ये चीज भी देखी थी दो चीजों का हमने नाम देखा था पहला ये देखा था कि brain से निकलने वाले जो paired bludges होते हैं वो आगे चल के जो है surface ectoderm को approach करते हैं और surface ectoderm जो है lens placard में convert होता है and then वो lens में convert हो जाता है ठीक है दूसी तरह हमने ये देखा था कि जो head ectoderm होता है वो competent होता है that is why वो optic vesicle से आने वाले paracrine signaling को receive कर पाता है and respond कर पाता है तो यहां हमने paracrine signaling भी देखी थी लेकिन उसके अलावा हमने reciprocal paracrine interaction का भी example देखा था जिसमें कि हमने ये देखा कि paracrine signaling में optic vesicle जो है ectoderm को paracrine factor भेजके response करवा रहा है और उसकी वज़े से lens बन रहा है दूसरा जब lens बन जाता है तो बारी आती है retina की बनाने की तो उस टाइम पे जो lens होता है अब वो optic vesicle को paracrine factor भेज रहा होता है paracrine interaction के लिए और response के तौर पे हमारे पास retina बन जाता है ठीक है तो हमने यहां paracrine interaction and reciprocal paracrine interaction ये दोनों ही देखा साथी साथ देखा की कौन किसको कैसे जो है induce कर रहा है उमीद करते हूं कल जो यहां तक हमने basics clear किया था वो आपको समझ में आ गया होगा साथी साथ हमने ये देखा था कि islands का जो formation होता है वो new relation stage पे होता है new relation stage एक ऐसा stage है जहां पर neural plate जो है उसका transformation neural tube में हो जाता है neural tube के दो polarity पाई जाती है anterior polarity, posterior polarity जिसमें की anterior neural tube जो होता है वो आगे चलके brain बनाता है और इसी brain का extended part जो है वो eye में develop होता है और उसी eye में हम lens की बात करते हैं लेकिन क्योंकि body में कहीं भी eye नहीं बन सकती है body में एक जगे decide होता है यानि mainly जहां पर brain बन रहा है उसी location में एक और जगे decide होती है जिसे हम eye field कहते हैं यह वही eye field होती है जहां पर वो सारे factor express करेंगे जो की eye lens का formation कराएंगे इसलिए eye field को बनाने में noggin, pack 6, 6, 3, rx1 इस type के factor का expression होता है और यह वो field को decide करते हैं जहां पर eyes बनेगी साथ ही साथ हमने यह देखाता कि eye जो है एक specialized extension होती है brain का eye lens का induction जो है new relation stage पे होता है और optic vesicle और ectodrome के बीच का जो interaction होता है वही eye lens के development में मदद करता है यहां तक हमने देख लिया था जिसने हमने दो मिनट में revise भी कर लिया बता दीजे यहां तक सभी को सारी चीजें clear है अब हम इसके आगे बढ़ेंगे ठीक है नहीं जी कुछ late नहीं हुए है मैं revise कर रवारी थी जो कल मैंने पढ़ाया था आज हम उसका continuation करेंगे चलो तो यहां तक हमने देख लिया था ठीक है अब हम क्या करते है एक और basic outline में आपको बताती हूँ फिर मैं थोड़ा advance में entry दे लवांगे ठीक है advance में हो सकता है कुछ नय-nया factor सुनेंगे बट उसको देख कर tension नहीं लेना है at the end reality is that आपको सब याद हो जाएगा ठीक है बस आपको revision करते रहना है signal for eye lens induction कैसे होता है मतलब मैं जो story बनती है story उस story को मैं आपको समझाने की कोशिश करी क्योंकि जब आपको पता है कि जब किसी कहानी के बारे में आपको पता चल जाए जब आपको story पता चल जाए न तो आपको समझना आसान हो जाता है तो story कैसे चलती है देखिए सबसे पहले मैं आपको एक बड़ा बहुत अच्छा सा statement बताती हूँ कि eye lens का induction जो होता है वो actual में induction and competence का best example है आपको याद होगा जब मैंने आपको induction and competence के बार में पढ़ाया था तो मैंने कहा था कि induction and competence की मदद से eye lens का induction होता है वहाँ पी हमने सिर्फ ये line पढ़ी थी और आज हम उसी eye lens के induction के बार में detail पढ़ेंगे तो induction process भी हमने पहले पढ़ा है competence process भी हमने पहले पढ़ा है तो उसी induction competence के overall mechanism से जो है eye lens का formation होता है इसलिए हम बहुते है eye lens induction तो होता क्या है देखिए ये induction किसके बीच में हो रहा है कुछ चीजों के लिए एकदम आपको crystal clear रहना है किसके बीच में ये induction हो रहा है obviously ये किसके बीच में हो रहा है मतलब कि optic vesicle जो है और head ectodom इनके बीच में जो है हमको induction देखने को मिलेगा जिसमें कि optic vesicle किसका काम करेगा optic vesicle काम करेगा inducer का ठीक है और head ectodom किसका काम करेगा responder का आपको पता है induction signal होने के लिए दो component ज़रूरी होते हैं inducer, responder inducer का काम optic vesicle करेगा responder का काम head ectodom करेगा इन दोनों के बीच में जो induction होगा उसकी वज़े से क्या होगा जो outer ectodom है जिसे हम head ectodom कह रहे हैं surface ectodom है इसमें क्या होगा इसमें होगा differentiation इस differentiation की वज़े से जो है जो ectodermal cell है वो differentiate होके lens placard में convert हो जाएगी और मैंने आपको कहा था कल lens placard क्या होता है एक अलग तरीके से thickening हो जाती है ectodom की उसे हम lens placard कहते है लेकिन ये सब कुछ होने के लिए जो है हमें inducer and responder की ज़रूरत है और उस responder के पास किस चीज की capability होनी चाहिए respond करने की उस respond करने की capability को हम क्या कहते है that is competence कहते है यानि responder के पास competence nature होना चाहिए जैसे हमने induction and competence में पढ़ा था पहले भी ये है signal 1 signal 1 यानि ये पहला signal है जो देखा जाता है कि inducer यानि optic vesicle ने induce किया responder ने respond किया क्योंकि responder competent था यहां responder कौन है head act around ये है पहला signal इसकी वज़ा से क्या होता है इस पहले signal की वज़ा से जो है हमारे पास क्या बनता है that is a lens बनता है फिर आती है दूसरे signal की बात दूसरे signal में क्या होता है दूसरे signal में अब role जो है अदल बदल कर दिये जाते है interchange कर दिया जाता है role यानि जब जो पहले inducer था अब वो responder होगा जो responder था अब वो inducer होगा यानि जिसे हम बोलते है reciprocal induction और इस induction में कौन से signaling काम कर रही है हाँ जी कोई मुझे बताएगा हम इसे कहतो रहे है induction लेकिन इस induction में कौन से signaling काम कर रही है yes that is paracrine signaling काम कर रही है तो इस induction में paracrine signaling काम कर रही है इसलिए आप reciprocal induction भी कह सकते है reciprocal paracrine interaction भी कह सकते है तो अब जो reciprocal induction होगा उसमें क्या होगा उसमें जो है inducer अब खुद induce होगा यानि optic vesicle अब responder की थारा काम करेगा और responder क्या बन जाएगा inducer बन जाएगा यानि lens जो है वो inducer होगा और optic vesicle जो है responder होगा और इस second signal की वज़े से क्या बनता है that is retina बन जाता है और यहाँ पर किसकी यहाँ पर role हो रहा होता है mainly gasulation process में जो हमार पस तीन germ layer आई थी ectoderm, mesoderm, ectoderm उनमें से जो ectoderm होती है वो lens बनाने का काम करती है so the lens is from the outer skin or ectoderm of the head तो कभी-कभी यह दो marks में question आता है ठीक है यह part B में जो है part B में यह question आ सकता है कि जो lens होती है वो किससे derive होती है कौन से germ layer से derive होती है तो your answer will be ectoderm क्या यह slides अभी को clear है हाँ जी signal की slides अभी को clear है कि किस तरीके से signal काम कर रहा है चलो आगे बढ़ा जाता है अभी तक तो अच्छा अच्छा लग रहा था ना चलो अब थोड़ा सा advance में बात करते है ठीक है मैं आपको एक case study बता रही हूँ case study किसका case study बता रही हूँ में xenopus का frog का frog में जब देखा गया कि eye field का specification कैसे हो रहा है और lens के induction में कौन-कौन सी factors participate कर रहा है तो बहुत सारे players जो है देखने को मिले players कौन होते है players वो gene या वो protein होते है जो उस pathway में play कर रहे होते है यानि अपना role निभा रहे होते है उसे हम players कहते है तो बहुत सारे players सामने आए और ये चीज़ देखी गई xenopus के embryo में experiment कर गए तो देखा क्या गया देखे आप देखा हम से सबसे पहले क्या किया गया जो anterior neural plate का formation हुआ है आपको पता है वही वाला region आगे चलके आई बनाएगा ठीक है हुआ क्या actual में सबसे पहले देखा गया formation of eye field in the xenopus embryo सबसे पहले देखा गया कि जो eye field का formation है वो xenopus embryo में किस तरीके से हो रहा है और देखा गया कि वहाँ पे बहुत से factors जो है वो express कर रहे है जैसे कि यहाँ पर जो है figure B में आप देख सकते है कि किस तरीके से जो है बहुत सारी genes activate हो रहा है तो यहाँ पर क्या हो रहा है यहाँ पर dynamic expression हो रहा है बहुत से transcription factor का dynamic expression यानि ऐसा expression जो constant नहीं है dynamic word का मतलब होता है something which is subjected to any kind of a change which is not constant तो dynamic expression होआ बहुत से transcription factor का जिसकी वज़र से eye field का specification हुआ जब stage 10 stage 10 मतलब कि आप यह देख सकते है यह 10.5 stage है मतलब development के नहीं stage होते है stage 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ऐसे करके तो stage 10 से पहले जो है xenopast embryo में देखा क्या आविया देखिए एक noggin नाम का factor है ठीक है noggin protein जो है वो ETK expression को inhibit करता है लेकिन OTX gene के expression को promote करता है अब यह जितने आप नए-नए gene देख रहे हैं यह सब gene जो है अपना role निभाते हैं eye field को specify करने में and eye lens का induction करवाने में जिसमें से पहला gene आपने जो सुना वो है क्या that is a noggin दूसरा gene आपने सुन लिया ET तीसरा gene आप सुन रहे हैं OTX2 अच्छा जो मैं यह बता रही हूँ ना यह additional advance form है इससे question अभी तक बने नहीं है लेकिन आगे चलके chances हैं कि इस pathway से question बन सकता है इसी उमीद से जो है इसको पढ़ाया जा रहा है इसका future expectation है कि यह might be exam में पूछा जा सकता है तो देखिए क्या हो रहा है यहाँ पे कि 10th stage 10th stage जो होता है development का उससे पहले क्या हो रहा है कि जिनोपस के embryo में देखिए Nogin नाम का protein express कर रहा है यह जो Nogin protein है इसके दो काम है पहला कि यह ET को inhibit करेगा and OTX2 को activate करेगा यानि इसका Nogin का activation OTX2 को activate कर रहा और ET को inhibit कर रहा है अब क्या हो रहा है ET inhibit हो रहा है तो उसकी वज़े से क्या हो रहा है OTX protein then block the inhibition of ET जैसे ही OTX activate हो रहा है वो क्या कर रहा है Nogin के दोआरा ET को inhibit करने वाले pathway को देखे यहां पर वो inhibit कर दे रहा है यानि Nogin ने OTX को activate कर वाया और Nogin ने ET को inhibit किया OTX2 activate होते ही क्या कर रहा है Nogin को बोला है कि भाई तु रुक जा प्लीज तु ET को जो है inhibit मत कर यानि वो यह कैसे कर रहा है OTX protein block the inhibition of ET by Nogin signaling Nogin के signaling को बंद कर दे रहा है OTX2 और ET के activation को बढ़ा दे रहा है इसकी वज़े से क्या हो रहा है ET transcription factor जो है यह activate कर रहा है RX gene को ET जो है देखे अब क्या हो गया है ET यहाँ पे activated रह रहा है क्योंकि इसको जो Nogin inhibit कर रहा था उस inhibition को OTX2 ने रोक दिया अब ET यहाँ पे activate हो जाता है ET अक्टिवेट होने के बाद क्या करता है यह RX1 gene को activate करता है यह सब genes है यहाँ पे RX1 gene को activate करता है RX1 gene क्या करता है which encode or transcription factor RX1 gene भी transcription factor बनाता है जो क्या करता है जो आगे चल के block करता है OTX2 को देखिए RX1 जैसे ही activate हुआ देखिए इसका inhibition effect कहां गया OTX2 पे तो देखिए कैसा काम चल रहा है Nogin ने OTX को activate कर रहा है OTX activate होने के बाद Nogin के signaling को ही रोक रहा है ताकि वो ET को inhibit ना करे और ET activate हो के RX1 को activate करा रहा है जो कि ET OTX2 के वज़े से activate हुआ था और जब ET activate हुआ तो उसने RX1 को activate कि और RX1 ने OTX2 को inhibit कर दिया इस सब की वज़े से क्या होता है इस सब की वज़े से जो है final expression होता है PAX6 का देखिए PAX6 gene का जब expression होता है तो PAX6 protein क्या करती है यह protein initiate करती है cascade of gene expression जो की constitute करता है I field को यानि ऐसे factors का activation करवाती है जिसे की हो गया 6.3 का activation Tll का activation LHX2 का activation इन सब के activation की वज़े से क्या होता है that is I field जो है construct होता है और जब I field construct होगा तो वहीं पर I बनने का काम होगा ठीक है अब यहाँ पर जिन factors का activation है वो देखिए कैसे activation है वो mutual activation है माल लिजे PAX6 ने 6.3 को activate कर रहा 6.3 बदले में क्या करती है फिर सब PAX6 को positive influence देती है कि भाई तू भी activate हो तू भी activate रहा 6.3 activate होती है तो T.L.L. को activate करती है फिर T.L.L. वापस से 6.3 को करता है उसके बाद L.X.2 के साथ भी same to same reaction है और PAX6 जो है O.P.T.X.1 O.P.T.X.2 जीन को भी activate करता है यह सब ही जीन का जो main function है वो होता है कि भाई I field को बना दो क्योंकि I field की जगे पर जो है आगे चलके I बनने का काम होगा तो यह है पूरा का पूरा complex action अब आप सोचोगे इससे question कैसे आ सकता है इससे question आ सकता है यह जो inhibition activation वाला जो हमने यह पंगा पढ़ा second point में यहाँ से question आ सकता है यह जो point हमने पढ़ा यह point important जैसे की कौन किसको activate कर रहा है जैसे की noggin जो है noggin का दो काम है इसको हम वापस से बना लेते हैं attention मत कीजिए इसको हम simplified manner में बना लेंगे आपको और clear हो जाएगा यहाँ पे हो क्या रहा है यहाँ पे हमने दो काम देखा that is noggin जो है यह दो काम कर रहा है पहला यह OTX2 को activate कर रहा है और दूसरा यह ET को inhibit कर रहा है यह चीज तो सब को समझ में आ गई होगी ठीक है हम summary ले रहे है जिनको भी जहाँ पे miss हुआ जो बच्चे miss कर गए उनके लिए ठीक है हम summary ले रहे है noggin का initial time में जो है noggin का activation होता है जो OTX2 को activate करता है और ET को inhibit करता है लेकिन आगी चल के क्या होता है आगी चल के क्योंकि OTX2 जो है OTX2 activate हुआ है तो OTX2 क्या करता है इस inhibition pathway को inhibit कर देता है होता है noggin भाई तू रुख जा प्लीज तू ET को जो है inhibit मत कर ET अक्टिवेट होके जा करता है ET अक्टिवेट होके ये RX1 gene को activate करता है जो की आगे चल के transcription factor को code करता है RX1 gene अक्टिवेट हो गया तो अब वो बोलता है कि ET भाई मुझे activate कर दिया तूने अब प्लीज तू रुख जा तू बार-बार activate मत हो क्योंकि तेरा activation हुआ ताकि मेरा activation हो सके and I am already activated तो मुझे और activate होने की जरूरत नहीं है तो प्लीज तूम रुख जाओ तो ET बोलता है भाई मैं अकेले नहीं रुख सकता हूँ मुझे activate करवाया है OTX2 ने तो एक काम कर तू OTX2 को रुख दे मैं अपने आप रुख जाओगा तो RX1 क्या करता है directly OTX2 को inhibit करता है कि भाई रुख जा अब RX1 जब activate हो जाता है तो वो फिर क्या करता है वो फिर PAC6 को activate करता है और PAC6 की मदद से जो है बहुत से ऐसी जीन का activation होता है जो आपने cascade देखा ऐसी जीन का activation होता है जो जीन क्या करती है जो जीन I field को specify करती है that is I field के लिए constitute करती है यह है पूरा summary बोला जाए तो यह है summary और कुछ नहीं है देखिए यही है वो जो हमने यहाँ बनाया है यहाँ पे जो genes activated है उस genes में आप 6-3, Tll, LH, X2 इन सब genes का नाम डाल सकते हैं तो it's very easy वही चीज यहाँ भी बताई है कि noggin जो है OTX2 को activate करवाता है OTX2 के कारण जो है ET, RX1, Pax663, LHX2 इन सब का activation होता है इन सब के activation की वज़े से क्या बना है इन सब के activation की वज़े से देखिए iField का specification होता है iField specify होता है उसके बाद यह सारे genes तो हैं उसके साथ Tll, L, O, P, TX2 यह सब genes मिलके फिर क्या करती है i बनाने का काम करती है तो यहाँ पे जो pathway है इसी pathway को यहाँ पे simplify तो coming back to the main topic हमने यह देखा था कि Nogin OTX2 को activate कर वाता है OTX2 जो है कि initial factor रहता है जो की iField को specify करने वाले pathway को activate करता है तिक है उसके बाद हमने यहाँ पे उन सभी के बारे में mention किया गया है कि कौन सी चीजे जो है कैसे कैसे काम करे यह सब कुछ यहाँ पे mention किया गया है साथी साथ देख सकते हैं आप stage 12 and stage 15 में कौन सी gene कहाँ पे कैसे activate हो रही है उसका location भी दिखा रही है of course location उत्रा जरूरी नहीं है picture मिली इसलिए आपको मतलब overall लगा के दिखा दिया साथी साथ एक mutation केस आता है वो कौन सा देखिए eye development in normal mouse embryo and lack of eye in the mouse embryo whose RX gene has been knocked out देखिए यह जो embryo आपको दिख रहा है न यह है wild type embryo किसका mouse का wild type embryo यानि इसमें कोई mutation नहीं हुआ है लेकिन इसको देखिए जरा इसकी आखे गायब है क्योंकि यह कौन है यह है RX gene mutation हो गया है इस mouse में इस mouse में RX gene mutation हो गया है तो देखिए eye जो है यहाँ बनी नहीं है mutation मतलब की mutation हो गया कहले यहाँ पिर knock out कर दिया गया है knock out मतलब की RX gene को यहां से निकाल दिया गया है eye क्यों नहीं बनी क्योंकि ध्यान दीजे जरा RX 1 एक बहुत initial factor है जिसके activation की वज़े से बाकी cascade शुरू हो रहा है अब कोई pathway माल लीजे यहीं पर रुख जाएगा तो eye lens क्या बन पाएगा नहीं eye field ही specify नहीं होगा eye lens क्या ही बनेगा ठीक है तो वही बुला गया है कि initial time में अगर आप RX 1 को mutate कर देते हैं या knock out कर देते हैं तो eye का development रुख जाएगा ठीक है यह था genopus का case उमीद करती हूँ आप लोगो जो है यह जीनोपस का case आप समझ में आगया होगा बाकि जितने भी जीन से उन सभी जीन का जो role है Y field को specify करने में है और आगे चलके कुछ जीन का role जो है eye lens को form करने में है अब eye lens में कौन-कौन काम करे वो भी हम देखेंगे ओके चलो तो अब एक yes, OTPX2 अलग है और OTPX2 OTPX2 बहुत initial stage में activate हो रहा है और OTPX2 जो है eye field जब specify कर दिया जा रहा है वहाँ पे activate हो रहा है तो यह सब जीन के अलग-अलग role हमने देखें अब मैं आपको एक outline समझाती हूँ कि lens कैसे develop हो रहा है यह जो diagram है यह एक outline basis पे काम करेगा ताकि आप जो चीज़ें अपने दिमाग में जाने दोगे जो भी facts आप अपने दिमाग में जाने दोगे उस facts को यह एक image देगा तो starting with the very initial step देखें यहाँ पर यह है head ectoderm of vertebrate embryo यह है यह है ectoderm जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो और यह अंदर blue वाला portion जो है यह क्या है यह brain का part यह brain जो है देखें यहाँ पर यह आप देख सकते हैं यह वाला यह दोनों portion यह है bludges यह है bludging form हो रहा है brain से दो paired में bludges form होंगे तो यह जो bludging जब होगी तो यही bludges जो है आगे चल के optic vesicle कहलाएंगे जो कि यहाँ पे आप देख सकते हो अब हम क्या कर रहे हैं अब हम सिर्फ इतना part लेके बात कर रहे हैं ठीक है यह जो इतना part है आप देखिए जिसको कि मैंने red color से cover किया है इतने part को लेकर हम यहाँ पे discussion करेंगे बाकी part को हम नहीं लेके यहाँ पे क्योंकि हमारा main reaction जो है इसी part में चलेगा इसलिए अब देखिए यह रहा optic vesicle और यह रहा epidermis यानि ectoderm अब क्या होगा देखिए इस optic vesicle से यहाँ पर कुछ signal जाएगा कौन सा signal जाएगा अभी आपको पता चलेगा यह optic vesicle से जब signal जाएगा तो यह जो ectoderm है देखिए यह ectoderm क्या होने लगेगा यह इस area से देखिए क्या हो गया ठिक हो गया यानि मोटा हो गया ठिकनेस गेंद कर लिया किस वज़े से क्योंकि optic vesicle इसको कुछ signal भेज रहा है इस signal को receive करके ectoderm ठिक हो गया है ठिक है यह जो thickening होई है यह ही कहलाती है क्या lens placard बन जाना यानि यह जो है अब lens placard बन चुका है अब यह lens placard क्या करेगा यह optic vesicle को जो है reciprocal तरीके से induce करेगा यानि reciprocal induction करेगा और reciprocal induction करने की वज़े से यह जो optic vesicle वाला portion है यह optic cup बनाएगा ठिक है यानि कोई चीज ऐसे थी अब क्या किया जो lens बना था उसने उसको इस तरीके से push किया तो यह ऐसे बन गई cup की तरह बन गई ठिक है और यह यही वाला cup होगा जो की lens को location देखा localized होने के लिए अब देखे यह optic cup बन गया यह optic cup बन गया optic cup जो है क्या करेगा optic cup फिर lens placard को induce करेगा ताकि lens formation शुरू हो और यह जो है इस तरीके से completely lens form होकर ready हो जाएगा और future में जो retina है वो पीछे की तरफ यह वाला portion देखने को मिलेगा तो lens यहाँ पर thicken हो जाएगा round out हो जाएगा और cornea rise हो जाएगी retina form हो जाएगा तो यह है आपका actual में एक outline की lens कैसे induce होता है हमने अभी कोई gene नहीं पढ़ा है यह picture है क्योंकि जब मैं आपको lens formation बता रही हूँ तो कोई तो rough picture आपके दिमाग में होनी चाहिए कि lens कैसे form होता है तो lens कुछ इस तरीके से form होता है जैसे कि मैंने कहा we are not studying the anatomy हम यहाँ कोई anatomy नहीं पढ़ रहे हैं हम यहाँ पे genetic gene level पे developmental process को समझने की कोशिश कर रहे हैं अब चलिए समझते हैं कि यह पूरा process होता कैसे है तो इसको मैंने completely कुछ points में divide कर दिया है इस points में divide करने की व्यसे क्या होगा हम exactly समझ पाएंगे कि हो क्या रहा है तो देखिए optic vesicle जो है वो evaginate होती है optic vesicle के इस वज़े से form होई है due to the evagination of a neural cell, neural cell जब evaginate होती है कुछ इस तरीके से बाहर की तरफ bludging form करती है उसकी वज़े से optic vesicle form होता है जो की आगे चल की क्या करता है PAC6, 6.3, RX1 इन सब gene को activate करने में मदद करता है express करवाने में मदद करता है होता क्या है जो यह optic vesicle form होगा है यह कुछ paracrine factor release करता है जैसे कि हो गया BMP4, FGF8 फटा-फट सा बता दीज़े यहां पे कौन से signaling pathway चलने वाले है मैंने नाम बोला BMP4 and FGF8 अब आप बोलोगे मैं paracrine factor चलने paracrine signaling चलने वाला है मेरा question है paracrine signaling में भी कौन से signaling चलने वाली है उस signaling पे हम अपना दो दिन जो है invest किया है अब specific नाम बताइए कि अगर यहां BMP4 काम करेगा और FGF8 काम करेगा तो actual में यहां पर specific तरीके से case type की paracrine signaling चलने वाली है मुझे पता ताप लोग paracrine जवाब दोंगे इसलिए मैंने पूछा paracrine में कौन सा type चलने वाला है exactly यहां पर TGF बीटा पाथवे चलेगा और Fibroblast Growth Factor वाला पाथवे चलेगा यानि RTK पाथवे चलेगा अब समझ में आ रहा होगा आपको कि हम कैसे connect करने वाले है इसलिए उस टाइम पे आपको अलग से पढ़ाया गया था तो paracrine factor यहां पे BMP4 और FGF8 जो है वो optic vesicle के दुआरा release किया जाएगा और receive कौन करेगा head ectoderm जो की future में चलके lens बनने वाला है तिक है अब क्या होगा SOX2 जो की transcription factor है यह produce किया जाएगा head ectoderm में due to the formation of BMP4 यानि optic vesicle जो BMP4 को भेज रहा है कहां पे ectoderm में और वो ectoderm इस BMP4 को receive करके वहां पे TGF beta signaling करवा रहा है उस TGF beta signaling के कारण जो transcription factor बनेगा न वो होगा SOX2 ठीक है एक काम करते है हम जो यहां पे बोलते जा रहा है न उसको हम एक picture ले रहे है एक picture के form में भी बनाते चाब लेए देखिये तो हम क्या कह रहे है यहां पे बात हो रहे है यहां पे बात हो रहे है let's assume that this is an optic vesicle this is an optic vesicle and let's consider that this is a ectoderm आप्टिक वेसिकल क्या कर रहा है सबसे पहले आप्टिक वेसिकल जो है यह अपने पास से किसको सिक्रीट कर रहा है BMP4 को BMP4 को जिसे कौन रिसीव करेगा जिसे रिसीव करेगा एक्टोडॉम ठीक है इसको रिसीव करने के बाद response क्या मिलेगा response मिलेगा the formation of that is yes हमने यहाँ पे SOX2 का formation देखा right तो यहाँ पे formation होगा SOX2 का जो की क्या है जो की है transcription factor यानि optic vesicle से यह जो BMP4 release हुआ इसका aim क्या था कि surface ectodom area में जाके response के तोर पे SOX2 नाम के factor का transcription करवाना है और यह जो SOX2 है इसका रोल क्या होता है यह transcription factor की तरह काम करता है एक काम यह हो गया दूसरा देखिए FGF8 जो optic vesicle secret करता है वो क्या करता है surface ectodom में LMAF नाम के transcription factor का formation करवाता है यानि optic vesicle अब बूसरा paracand factor secrete कर रहा है उस paracand factor का नाम क्या है उस paracand factor का नाम है that is FGF8 FGF8 इसके response में क्या होगा इसके response में transcription factor बनेगा जिसका नाम क्या है that is LMAF उमीद करते हूं सबको समझ में आ रहा है क्या हो रहा है क्या नहीं ठीक है और यह सब क्या है यह सब जो है obviously these are your paracand factor जिसमें की obviously FGF8 आटिके pathway से चल रहा है और BMP4 जो है TGF beta pathway को लेकर चल रहा है उस pathway की मदद से यह सब responses हमको देखने को मिल रहे है अब आगे क्या होगा lens placard that is the head ectodermal cell express the Pax6 इसके अलावा यह जो ectoderm है आपको यह नहीं भूलना है कि ectoderm is competent ectoderm competent है तभी यह सारे जो factors है ना जो signaling molecules है इनको यह receive कर पा रहा है और यह competent किसकी वज़े से होता है due to presence of Pax6 Pax6 की वज़े से जो ectoderm है वो competent बन पाता है Pax6 ना रहे तो ectoderm की competency चली जाएगी और ectoderm इन सारे signal molecule को receive नहीं कर पाएगा ठीक है BMP4, FG, FAT सब क्या है यह सब है parakine factor यही parakine factor को हम signal molecule कह रहे हैं इन सब signal molecule को receive करने की capability ectoderm के पास है क्यों है क्योंकि वो competent है इन सार signal molecule को receive करने के लिए क्योंकि उसके पास Pax6 नाम का transcription factor present है जो की head ectoderm को competent बनाता है receive करने के लिए किसी signal को आगे क्या हुआ अब यह जो Pax6, LMAF and SOX2 बने हैं कहां पे head ectoderm में वो क्या करेंगे यह responsible होते है लेंस के differentiation में यानि इसका इसका और इसका इन सभी का response क्या होगा that is the lens differentiation lens का differentiation होगा और functional lens बनने के लिए ready हो जाएगा बिलकुल जी Pax6 ectoderm को responsive बना रहा है बिलकुल सही बोला आपने हो so now the combination of Pax6, SOX2, LMAF in the ectoderm is needed for the production of lens and activation of lens specific genes such as delta crystalline gene अभी जो lens differentiation होगा इसकी वज़े से क्या होगा that is lens forming gene का activation होगा जिन में से एक gene क्या होती है that is delta crystalline gene जो की lens होगा करती है transparency provide करती है और इस तरीके से हम यह कह सकते हैं कि बाई optic vesicle यहां किसकी तरह काम कर रहा है optic vesicle is acting like a inducer and surface ectoderm किसकी तरह काम कर रहा है that is responder यह पुरा responder की तरह काम कर रहा है और hence responder is having the competency nature और उस वज़े से यह पूरी signaling को लिए response देड़ पा रहा है lens forming gene का activation हो रहा है और hence lens differentiate हो पा रहा है अब क्या-क्या हो चुका है इस stage पे क्या हो चुका है यह सारी signaling को receive करके यह जो एक्टoderm है obviously जब lens के लिए differentiate होने जाएगा तो यह जो एक्टoderm है सबसे पहले lens placard बनाएगा lens placard यानि यह एक्टoderm थिक हो जाएगा थुरा मोटा हो जाएगा और hence lens formation की तरफ वो बढ़ जाएगा इन सब signaling की वज़े से lens placard बनेगा अब हमारे पास क्या है अब भी फिलाल में हमारे पास optic vesicle आ गया है lens placard आ गया है जहां पर optic vesicle inducer है और वो lens placard को induce कर रहा है तो hence optic vesicle को हम inducer कह सकते है एक्टoderm या lens placard को हम यहाँ पर responder कह सकते हैं जिसके पास competence factor है that is pack 6 अब यहाँ तक तो हो गया यहाँ तक सब कुछ क्या हो रहा है यहाँ पर proper induction हो रहा है अब बात आती है reciprocal induction की अब देखे यह आप देख रहे हैं यह वाला picture यह देखे एक्टoderm कितना मोटा हो गया है hence यह lens placard बन गया है तो अब क्या होगा अब यह जो lens placard है यह बदले में जो है optic vesicle को signaling देगा optic vesicle को यह signaling देगा और इस time पे lens placard inducer होगा और optic vesicle responder होगा किसी को हम reciprocal induction कहते हैं और इस signaling की वज़े से क्या होगा अब यह जो optic vesicle है यह अंदर की तरफ जो है invaginate होगी यानि यह जो यहाँ पर response हो रहा था जिसकी वज़े से ectodorm जो है धीरे धीरे आगे चलके और मोटा होता जाता कुछ इस तरीके से lens placard बनाता अब यह काम उल्टा होगा reciprocal induction में क्या होगा देखिए reciprocal induction में कुछ इस तरीके से होगा कि भाई यह रहा यह है क्या यह है lens placard ठीक है और यहाँ पर क्या था यहाँ पर था optic vesicle तब optic vesicle को क्या करेगा पहले optic vesicle बाहर की तरफ evaginate करके रखा था अब यह अंदर की तरफ कुछ ऐसे invaginate होने लगेगा इस तरीके से यह है optic vesicle क्यों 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 इसको signaling देते जा रहा है signaling देने की वज़े से क्या हो रहा है यह अंदर की तरफ जो है invaginate कर रहा है और invaginate क्या करेगा यह जो है couple light structure बना देगा कौन? optic vesicle वही चीज यहाँ पे बूली गई है optic vesicle invaginate करेगा ताकि यह bilayer structure फॉर्म कर सके एक अंदर वाला और एक बाहर वाला ये वाला अंदर वाला लेयर और ये वाला बाहर वाला लेयर ठीक है और इस तरीके से इनर एन आउटर लेयर बनेगी इनर लेयर जो है यानि अंदर वाली ये वाली लेयर ये वाली लेयर जो है यहागी चल क्या बनाएगी रेटीना बनाई और outer layer जो है वो optic nerve and pigmented layer बनाई गी और इस तरीके से करके ये वाला जो portion है ये वाला portion ये वाला portion ये वाला portion जो है ये eye lens बनके इस तरीके से ready हो जाएगा तो optic vesicle जो है ये brain का एक outgrowing portion होता है जो की surface ectoderm के साथ contact करता है उसके साथ एक signaling बनाता है जिसकी वरसे lens placard बनता है lens placard फिर बदले में optic vesicle को फिर से induce करता है जिससे की optic cup बनता है दो layer बनती है inner and outer inner layer retina का formation करती है और जो cup बनता है वही एक ऐसा location होता है जहां पर आके lens अपने आपको place करता है और इस तरीके से जो है आपका complete lens बनके ready होता है तो ये था पूरा का पूरा process on the basis of gene की कौन सी gene किस तरीके से काम कर रही है बताये clear हो गया अब यहां पर यही वाली picture जो है bookish form में भी आप देख सकते है वैसे तो यहां पर बहुत कुछ नाम mention है बट इतने नाम पर focus करने की ज़रूत नहीं है क्योंकि एक anatomical picture है ठीक है लेकिन आपको दिखाना चाहते है कि actual में picture दिखता कैसा है देखिए यह रहा optic vesicle ठीक है यह रहा lens placard यह आप देख सकते हैं किस तरीके से induction हो रहा है फिर आगे चलके यह बना optic cup, optic cup वाला area अंदर की तरफ देखे इन्वाजिनेट हुआ और यह पहला वाला जो first layer था वो बना retina और यह वाला lens पाठे देखिए का अंदर की तरफ कैसे यह इन्वाजिने हो रहा है और आगे चलके यही वाला portion देखिए यह बन गया lens और यह पीछे वाला portion बन गया that is your retina और आगे वाला portion obviously corny clear तो actual में तीन step में eye lens का development हुआ पहला eye field decide हुआ और optic vesicle का formation हुआ eye field किस वज़े से decide हुआ जो हमने starting में देखा था आपका xenopus का case वो सारे factors को हम eye field deciding factor में बने सकते हैं फिर optic vesicle का formation हुआ कैसे जो brain area था उस brain से जो है कुछ bulging out structure बने जो की optic vesicle बनाया फिर formation हुआ lens platform का जो की optic vesicle के signaling की वज़ा से पारकान signaling की वज़ा से हुआ और last में क्या हुआ फिर optic vesicle lens platform के बीच में जो interaction हुआ उसकी मदद से final lens और retina बरके ready हुआ जी optic cup जो यहां पर form हुआ है देखिए optic जो यहां पर optic vesicle जो अंदर की तरफ optic vesicle जो है अगर माननीजी यह optic vesicle है तो यह अंदर की तरह कुछ इस तरीके से layer करता है इस structure को हम बोलते हैं इस process को हम बोलते हैं कि optic vesicle जो है अंदर की तरफ invaginate होता है जब यह invaginate होता है तो total दो layer बनती है एक inner एक outer inner layer जो है आगे चलके retina बनाने का काम करते हैं क्या बात है आचल जी आप तो सवाल ऐसे पूछ रही है जैसे कि मानिये हम आपसे question करवाएंगी यह नहीं question कैसे आते हैं इस type से भाई करेंगे तो पहले पढ़िए उसके बाद question भी करेंगे idea मिलेगा कैसे question आते हैं question पर focus करेंगे तो concept कितना gain करेंगे पता नहीं और concept आपसे gain भी होगा या यह भी पता नहीं but concept पर focus करेंगे तो for sure question जरूर solve होगा है ना तो आपका जो vision है वो हमेशा learning oriented रहना चाहिए ना कि question oriented अजकल मैं बच्चों में जो behavior देख रही हूँ ऐसा है कि माल लीजिए मैं कोई एक topic है और मैं उसको पढ़ा दू यह कहके कि यह CSR का most important topic है 100% sure है कि इससे question आएगा यह कीन मानिया सब बच्चा पढ़ेगा उसको लेकिन सेम उसी topic को मैं अगर एक case study आपके सामने रखूं और मैं उसी topic हो कह दूं कि बेटा यह CSR exam का part नहीं है तो यह कीन मानिया hardly 2-3 बच्चे interested होंगे उसके बारे में जानने के लिए और कोई और बच्चा interested नहीं होगा तो harsh reality यह है कि आजकल की time में बच्चे खुद को educate और knowledgeful बनाने से जादा जो है वो exam oriented खुद को बना रहे हैं जो कि बहुत dangerous condition है हमेशा आपको आगे की तरफ आतू रहना चाहिए कि अगर कोई चीज आपके subject से 1% 2% related है और अगर वो काम आ सकती है तो उसके बारे में आपको information लेना चाहिए चाहिए वो exam में आने वाला हो या नहीं आने वाला आज कल बच्चे नहीं ऐसा नहीं करते हैं उनको चाहिए कि question आएगा या सीधी बात नो बखवास वाला चीज ठीक मैम question आएगा इससे नहीं आएगा मत पढ़ाओ आगे बढ़ो जी लेंस का regeneration का case जो है वो anatomical basis पे चला जाता है इसलिए हम उसके बारे में जाज़दा discuss नहीं कर रहे हैं और उसके बारे में developmental biology में ज़दा detail भी नहीं दिया रहे है कि bulging out के पीछे क्या-क्या molecular mechanism होता है हम उसके बारे में जाना चाहते हैं हम molecular mechanism जानना चाहते हैं lens formation के बारे में तो हमने यह देख लिया कि eye field specify होता है जिसमें की हमने देखा था OTX2, ET, RX1, PAX6, SOX3 यह सब gene का हमने अपना role देखा था जिससे की eye field specify होती है फिर optic vesicle का formation होता है by bulging out of a brain structure देन उसके बाद lens placard का formation होता है paracand signaling के दोरा जिसमें BMP4 and FGF8 काम करते हैं फिर interaction होता है optic vesicle and lens placard के बीच में जिसमें की optic cup का formation होता है reciprocal induction होता है और final जो result हमारे सामने आता है वो आता है lens का formation and then मतलब की lens का formation हो गया, retina का formation हो गया pigmented layer का formation हो गया नहीं, optic vesicle के लिए competent factor जो है as such कुछ mention नहीं किया गया है क्योंकि वो secondary signaling होती है जो हो रही होती है हम primary signaling पे ज़्यादा focus कर रहा है तो हमारे पास जो competency का main factor आता है वो आता है ectodorm के लिए क्योंकि वो primary signaling है अगर वो primary signaling नहीं चलेगी तो secondary signaling होगी नहीं reciprocal induction में कौन सा factor optic vesicle के लिए competency का काम करता है मतला उसका नाम अभी तक सामने नहीं आया है maybe अभी तक discover नहीं हुआ हो या कुछ उपता नहीं चला हो लेकिन उसका नाम अभी तक कहीं पे mention नहीं किया गया तो अभी फिलहाल में competency के हम बात करते हैं तो सिर्फ सर्फेस ectodum related करते हैं ठीक है मैंने अलड़ी बता दिया है आपको कि devbio के notes के लिए आपको फिर से notes बनाने का जरूरत नहीं है यह जो slides आपको मिल रही है आप इसी को notes की तरह ले सकते हैं इसका print out निकालके highlight करके जो colorful आपके pen आते हैं अतरंगी color के उस pen का इस्तमाल करके highlight करके पढ़ सकते हैं कुछ extra diagram से मैंने add कर दी हैं इनकेस अगर आपको मन हो तो आप देख सकते हैं यहां पे आप देख सकते हैं एक और बढ़िया सा picture देके रखा है vertebrate eye lens के induction का जिसमें की you can see here की यहां पर पहले optic vesicle का formation हुआ है ठीक है फिर यहां पर देखिए यह रहे lens placard का formation यह रहा इस तरीके से optic vesicle बना हुआ है ठीक है आगे चलके जो है next यहां पर optic cup बना है fine and आगे चलके देखिए with the time यह वाला portion देखिए यह वाला portion देख सकते हैं किस तरीके से lens बनके ready हो लिया है कि यह वाला portion caught निया है यह पूरा process दिखा के रखा है थुरा सा realistic picture है यह देखिए हमने थुरा cartoon cartoon type picture में देखा है यह realistic picture है कि किस तरीके से lens induction काम करता है okay अब चलिए कुछ important key points के अब बार में बात कर लेता है उससे पहले यहां पे sequential तरीके से amphibian में lens का induction कैसे होता है इसकी भी एक picture देखे रखी हुई है जिसे कि आप देख सकते हैं यहां पे जो है ectodorm का formation हुआ है endodorm है यह सब तीजे यहां पे देखे रखा है उसके बाद आप देख सकते है OTX2 का जो है expression होता है ectodormal area में और आगे चलके OTX2 की वज़े से आपको पता है PAC6 का expression होता है ectodormal area में PAC6 का expression OTX2 की वज़े से कैसे होता है अभी आपने just pathway देखा था with time क्या होता है OTX2, PAC6, SOX3, Lmap फिन सबका expression होता है जहां पे lens ectodorm होता है जो की आगे चलके lens black ord बनेगा और यह बाहर वाला जो portion है आप देख सकते है this is what, this is the ectodermal area और this is the optic vesicle तो देखिये इसमें से जो BMP4 वगरा है वो किस तरीके से release हो रहा है और ectodorm पे देखिये BMP4, FGF8 के receptors वगरा है तो वो किस तरीके से receptors लगे है और वो किस तरीके से signaling को receive करें यही वाली signaling हम तब से समझ रहे थे और कुछ नहीं अनामिका जी जो भी extra आपको मिल रहा है यहां पे उस extra को बस add कर लीजे बाकि जो same है उसको same रहने दीजे जो extra बताया जा रहा है आपको लग रहा है कि यह वाला चीज प्रवाने वाले notes में नहीं है तो वो add कर लीजेगा क्योंकि हम vertebrate system पढ़ रहा है more or less होगा थोड़ा बहुत change हो सकता है ठीक है because frog को हम vertebrate का ही part मानते हैं तो frog के basis पे हम लेके चल रहा है अब mammalian basis पे आएंगे तो हो सकता है एक दो factor इदर उदर होंगे लेकिन जिसके basis पे आपके books में मतलब क्यापके syllabus में चीज़ें mention है उसी basis पे हम लेके चल रहा है तो हम जो हैं यहां पर mainly zenopus का case consider करके चल रहा है ओके यह एक bookish picture के form में आपको बता दिया गया कि किस तरीके से यह काम कर रहा है यह book वाली pictures क्यूं दिखाई जा रहे क्यूंकि हो सकता है इन में से कोई picture कल को दे दिया जाए अब आप बोलोगे कि माम आपने पढ़ाया लेकिन यह book वाली picture तो पढ़ाई नहीं जीनोपस में जब lens का formation होता है तो सिर्फ head ectoderm ही competent होता है signal के लिए respond करने के लिए मतलब optic vesical जो signal भेजे गाना head ectoderm को वो signal सिर्फ और सिर्फ head ectoderm ही उसके लिए respond कर सकता है और कुछ नहीं the anterior neural plate prime the head ectoderm जो anterior neural plate होता है वो head ectoderm को prime करता है via BMP4 and FGF8 prior to the signal from the optic vesical मतलब optic vesical से जो है signal आने से पहले ही जो anterior neural plate होता है वो head ectoderm को prime यानि एक तरीके से experience देना शुरू कर देता है with the help of BMP4 and FGF8 तो हम कहते हैं कि anterior neural plate जो है वो head ectoderm को prime कर देता है already pre-exposed करवा देता है BMP4 and FGF8 से इससे पहले कि optic vesical भी यह same signal produce करना शुरू करे and then lens का formation करवाना शुरू करे यह सारे cases हैं जो हमें Xenopus के case में देखने को मिलते हैं and this is a very important fact इस fact के बारे में आपको और अच्छे से तब पता चलेगा जब हम एक Xenopus का experiment पढ़ेंगे जिसे यह वला experiment था इसमें क्या किया गया इसमें एक्टोडर्मल competency को चेक किया गया और उसकी ability को चेक किया गया कि भाई वो optic vesical के लिए कितना response कर पा रही है जो कि optic vesical एक inducer है और यह case study किया गया Xenopus यानि frog में क्या किया गया जरा ध्यान से देखिए So the optic vesical is able to induce the lens formation in the anterior portion of ectodorm कहां पर फॉर्म हो रहा है anterior portion में क्योंकि neural tube में हमने देखाते है anterior portion ही lens के formation में मदद करता है But not in the presumptive trunk or abdomen अब देखिए यह जो पूरा structure है यह वाला पूरा portion head ectodorm है यानि यहां से लेकर यहां तक यह head ectodorm है और इधर से नीचे तक यहां से लेकर नीचे तक जहां trunk है यानि body का बाकी हिस्सा है तो head ectodorm वाला जो area होगा वो competent है optic vesicle से आ रहे है signal के लिए respond करने में और eye lens बनाने है तो experiment क्या किया गया देखिए अब ध्यान से ठीक है पहला experiment यह रहा यहां पर optic vesicle ठीक है तो normal induction देखा गया lens का with the help of optic vesicle यह था head ectodorm यह था optic vesicle एकदम normal normal है मतलब यह जो condition है this is a wild type condition देखने को क्या मिला कि optic vesicle ने head ectodorm को induce किया और wild type होने की वज़े से मतलब सब कुछ normal होने की वज़े से यहां पर successfully lens का formation हो गया कोई दिक्कत नहीं है यही result भी निकलता हमें भी पता है second experiment क्या किया गया देखिए optic vesicle को कहां पर transplant किया गया trunk में trunk यानि head ectodorm को छोड़के जो बाकी वाला हिस्सा आ गया तो trunk में जो है इसको transplant किया गया तो मुझे बताईए trunk में पाए जाने वाला ectodorm क्या इस optical vesicle के लिए what is your thought on this what do you think trunk वाला जो head ectodorm है that is not competent head वाला ectodorm competent है तो trunk वाला ectodorm तो respond नहीं करेगा इस optic vesicle के लिए so optic vesicle cannot induce the ectodorm that is not competent क्योंकि trunk वाले area का जो ectodorm है that is not competent to receive the signal क्योंकि वो competency head वाले ectodorm के पास है ना कि trunk वाले ectodorm तो यहां भी क्या lens formation होगा बिल्कुल नहीं होगा no lens right इसरे experiment तीसरे experiment में क्या किया गया optic vesicle को remove कर दिया गया और head ectodorm में एक दम सही सलामत है क्या lens बनेगा आपने inducer को हटा दिया है और आप यह expect कर रहे हो क्या result मिले तो क्या result मिलेगा बिल्कुल नहीं मिलेगा inducer है लेकिन responder भी तो sorry responder है बट inducer नहीं है तो ऐसे कैसे होगा optic vesicle remove हो गया hence again no lens induction कोई lens नहीं बनेगा तीसरे case में क्या किया tissue other than optic vesicle is implanted so no lens induction यानि head ectodermal area में जहां पे optic vesicle होना चाहिए वहां पे कोई और tissue को transplant कर दिया है obviously optic vesicle नहीं है तो फिर कौन lens बनाएगा कोई नहीं lens बनाएगा hence वहां भी lens नहीं बना तो इससे क्या conclusion मिलता है इससे conclusion मिलता है कि जो head ectodermal वाला area होता है optic vesicle is able to induce lens formation in the anterior portion of ectoderm, ectoderm के anterior side वाले portion में ही सिर्फ और सिर्फ lens का formation हो सकता है trunk या फिर abdomen portion में lens का induction नहीं करवा सकता optic vesicle चाहे आप optic vesicle को trunk या abdomen area में क्यों न implant कर दो, क्योंकि वहां की ectoderm competent नहीं है, उनके पास faxics नहीं है, तीसरा अगर आप optic vesicle को remove कर दोगे surface ectoderm या तो abnormal lens बनाएगा या बिल्कुल भी lens नहीं बनाएगा और fourth हमें result यह मिला कि other tissue जो है, वो capable नहीं है optic vesicle को substitute करने में, यानि optic vesicle की जगेह लेने में, उसका role play करने में, यानि यहां से हमको result क्या मिलता है कि हमको दोनों चाहिए, हमको optic vesicle भी चाहिए और हमको head ectoderm भी चाहिए, वो भी एकदम wild type condition में सही सलामत और सही जगेह पे, तभी जाकर हमको lens मिलेगा और अगर आप ने location के मामले में गरबढ किया, इनके nature के मामले में गरबढ किया, तो हमको lens नहीं मिलेगा ठीक है, अब इससे कुछ key point हमारे सामने आते हैं, पहला key point यह सारे key point बहुत important है, exam point of view से पहला PAC6 render the head ectoderm competent to receive the signal from optic vesicle PAC6 ectoderm को competent बनाता है, ताकि optic vesicle से आने वाले signal को head ectoderm है, वो receive कर सके apart from optic vesicle the head ectoderm may also be induced by BMP, FGF, so PAC6 is not exclusive for the lens formation बोला है कि optic vesicle जो है, optic vesicle क्या कर सकता है head ectoderm को induce कर सकता है but apart from optic vesicle मतलब, optic vesicle को अगर आप खटा भी देते हो, और अलग से आप head ectoderm में BMP and FGF को provide कर देते हो, तो उस time पे क्या होगा, head ectoderm जो है BMP and FGF के दुआरा भी जो है induced हो सकता है that means PAC6 जो है एक important factor है नहीं है, lens formation के लिए ऐसा नहीं है कि PAC6 अकेले lens बना लेगा, नहीं exclusive नहीं है, इसको और भी चीजों की मदद चाहिए होते है जैसे कि हो गया BMP and FGF से मिलने वाला induction ठीक है अगला important, lens formation required a sequential event whereby anterior neural plates signal the anterior ectoderm to promote the secretion of PAC6 which render the anterior ectoderm more receptive to the secretion from the optic vesicle, this can be best explained by the induction and competence phenomena जिसको हम तब से पढ़ रहे हैं lens formation एक sequential step है जिसमें की anterior neural plate जो है, वो signal देती है anterior side में पाए जाने वाले ectoderm को ताकि वो PAC6 का production शुरू कर दे, क्योंकि जब ectoderm PAC6 का production शुरू करेगी तभी ectoderm competent बनेगी और as a result of that जो anterior ectoderm होती है, वो receptive बन जाती है वो competent बन जाती है किसके लिए optic vesicle से आने वाले signal के लिए और उसे वो receive करने लगती है और यह जो पूरा हम scenario देख रहे हैं, यह scenario best explain किया जा सकता है competent and induction process के दोरा, इसलिए eye lens best example बनता है competence and induction का lens formation जब होता है zenopus का, तो हमने यह देखा है कि सिर्फ head ectoderm competent होता है response देने के लिए लेकिन जो anterior neural plate होती है वो head ectoderm को जो है prime कर सकती है BMP for an FGF के दोरा even prior to the signal from the optic vesicle जो कि अभी अभी जस्ट हमने पढ़ा तो यह जो है यहाँ पे कुछ key points थे जो काफी important हो जाते हैं आपके exam point of view से इन सारे points से आपसे question पूछे जा सकते हैं ओके उमीद करती हूँ यहाँ पे हमने वही चीश conclude की जो conclusion हम तब से draw कर रहे थे अगर आप कहीं और पे pack 6 को मतलब कि transplant कर देते हैं और वहाँ पे proper ढंक से signaling बिल्कुल वैसी established हो जाती है जैसे कि lens के लिए चाहिए तो chances है कि वहाँ पे lens बन जाएगा ठीक है ओके तो यहाँ पे जो हमने सब कुछ इस picture में जो भी हमने देखा था यह वाले picture में इसका बहुत सारा explanation मैंने यहाँ भी लिखके रखा है for your help तो अगर आप कभी चाहिए तो आप इसकी help लेकर आप पूरे portion को डिल कर सकते हैं जो main point है जो कि मैं बता दू जो मैंने cover नहीं किया वह यह है कि अगर Pax6 मान लीजिए lost हो जाता है किसी भी वज़े से आपने knock out कर दिया या mutate हो गया चाहे वह Pax6 fruit fly की बात हो रही हो frog की हो रही हो rat या humans Pax6 जो है common है इन सभी organism में lens development के लिए तो चाहे fruit fly या डॉसफिला हो frog हो rat हो या human हो अगर इन में से किसी में भी Pax6 का loss हो जाएगा तो जो है यहां पर result क्या मिलेगा complete loss and reduction of eye या तो completely lens का formation लुख जाएगा या जो आखे है वह बहुत छोटी-छोटी हो जाएगी reduce हो जाएगी और यह common phenomena देखा गया fruit fly, frog, rat and humans अगर Pax6 loss हो जाता है तो ठीक है okay reciprocal induction के बारे में यहां पर लिख दिया है क्या करता है क्या नहीं everything मैं फिर भी एक पर बता देती हूं once the lens has been formed it induces the other tissue one of these responding tissue is optic vesicle itself does the inducer become induced under the influence of a factor secreted by the lens the optic vesicle become the optic cup and the wall all of the optic cup differentiate into two layers okay optic vesicle अब खुद induced होने लगता है optic vesicle transform हो जाता है optic cup में और optic cup आगे चलके differentiate हो जाता है दो layer में pigmented retina and the neural retina और इस type का interaction कहलाता है reciprocal induction जिसके बारे में हम already देख चुके हैं जो वहां पर बताया है पर समझाकर वहीं यहां पर standard boogish language में लिखा गया है और कुछ नहीं अब एक और बोलाता है that is the sonic hedgehog role यह भी बहुत important factor है यह sonic hedgehog कहां से आया इतना कुछ हमने देख लिया lens का formation देख लिया तो यह sonic hedgehog कहां से आया और यह क्या कर रहा है तो देखिये हमारे चहरे पर आपको पता है कि आखे जो है वो दो है राइट तो यह क्या करता है sonic hedgehog actual में bilateral field का formation करता है यानि जगह decide हुई कि कहां पर आखे बनेंगी लेकिन यह decide करना कि दो आखे बनेंगी और किस जगह पर बनेंगी मतलब कि bilateral division करना वो divide करने का काम करता है sonic hedgehog का presence तभी हमारे चहरे पर दो आखे है otherwise sonic hedgehog अगर काम ना करे ना तो पूरे चहरे पर एक ही आख बनेंगी जो कि एक condition भी है ठीक है तो चाहे flies हो या vertebrate हो Paxix जो है यह कुछ ऐसे signaling cascade करवाता है जिसमें बहुत से transcription factors involved होते हैं जैसे कि हो गया 6,3, Rx SOX2 इन सब के function overlapping है यानि more or less एक दूसरे के जैसे ही है this factor mutually activate one another to generate a single eye forming field in the center of the vental forebrain और इन सारे factors की mutual activation की वज़े से क्या होता है एक ऐसा field form होता है जहां पर आखे बन सकती है the final result however is two eyes that are more lateral in the head जो initially decide होता है कोई ऐसी जगा जहां पर एक आख बन सकती है single eye forming field decide होता है वो भी center में यानि पूरे चहरे में का चहरे के बीच में कहीं एक आख बनने वाली field decide होती है इन सारे factor की वज़े से लेकिन अभी अगर आप अपने चहरे को देखोगे तो आपको पता चलेगा कि हमारे चहरे पर दो आखें वो भी head के literally placed है वो ठीक है so the main player in separating the single vertebrate eye field यानि यह जो शुरुवात में जो factors activate हुए उन्होंने पूरे के पूरे eye field को divide नहीं किया कि एक आख यहां बने दूसरी आख यहां बने नहीं उन्होंने field को ऐसे divide किया जिससे कि एक ही आख पूरे चहरे पर बन पाती लेकिन बीच में एक factor आता है जो इस blender को होने से बचा लेता है और वो eye field को दो पार्ट में divide करता है यानि bilaterally divide करता है और इसकी बज़न से क्या होता है single vertebrate की जो eye field होती है वो दो bilateral field में divide हो जाती है जिससे कि एक आख यहां पे और एक आख यहां बनती है और अगर यह किसकी वएसे बनती है with the help of a sonic hedgehog तो आपको पता है यहां पे कौन से signaling चलेगी यहां पे hedgehog signaling चलेगी यहां पे hedgehog signaling चलेगी so the separation of single eye field into the two bilateral field depends upon the secretion of sonic hedgehog protein जब यह protein आती है तो यह क्या करती है यह एक field को जहां पे सिर्फ एक आख बन सकती थी उसको bilateral field में divide कर देती है और एक आख को यहां और एक आख को यहां बनने के लिए दो field प्रोवाइड कर देती है that is why हमारे चेहरे पे जो है प्रॉपर डंग से दो आखे सगी जगह पे बनी हुई है लेकिन यहां पे आता है twist माल लीजे अगर sonic hedgehog mutate हो गया तो यह तो question आएगा यहाएगा दिमाग में कि भाई अगर sonic है जो mutate हो गया तो or if the processing of this protein is inhibited या फिर sonic है जो कि जो processing है यानि बनने का जो तरीका है उसको inhibit कर दिया तो क्या होगा the single median eye field will not split यानि जो single eye field बनेगा वो split होके दो eye field में नहीं बनेगा और as a result single eye field ही रह जाएगा जिसकी वज़े से क्या होगा जिसकी वज़े से there will be one condition called cyclopeia condition इस condition में क्या होता है सिर्फ एक single eye बनती है in the center of the face and usually below the nose ठीक है यह एक ऐसा condition होता है जिसमें कि एक single eye जो है पूरे चहरे के बीचो बीच बन जाती है it is thought that sonic hedgehog protein from the pre-cordal plate suppresses the Pax6 expression in the center of the embryo dividing the field into two यानि आप कह सकते हो Pax6 यहाँ express किया होगा Pax6 यहाँ express किया होगा Pax6 यहाँ पे बीच में express नहीं किया है और बीच में express करने से किस ने बचाया है sonic hedgehog ने बचाया है sonic hedgehog ने Pax6 के expression को यहाँ पे बीच में express होने से suppress कर दिया है and that is why Pax6 यहाँ express किया क्योंकि sonic hedgehog ने यहाँ पे Pax6 को inhibit नहीं किया यहाँ पे भी inhibit नहीं किया लेकिन बीच में inhibit किया अब cyclopeia condition दिखता कैसे है चल यह picture दिखा देते हैं आपको यह देखिए this is a cyclopeia condition यह देख सकते हैं यह एक बच्चा है जो की cyclopeia condition के साथ है और आप देख सकते हैं सिर्फ इसके middle में एक eye बनी हुई है मैं इसको zoom कर देती हूं में भी कुछ बच्चों को ना दिख रहा हो तो यह देखिए this is a cyclopeia condition यह देखिए clear आज आज आपने एक ही चाप्टर में तीन signaling के बार में समझ लिया hedgehog signaling FGF signaling TGF beta ठीक है तो इतना दो दिन से जिस चाप्टर ने आपकी जान लेकर रखी थी आपको बता चल रहा है कि वो चाप्टर आप कैसे काम आ रहे है अब यहाँ पर क्या होता अगर में वो चाप्टर नहीं पढ़ाती न तो मुझे यहीं ब्याट कि आपको समझाना पड़ता कि hedgehog signaling कैसे चलती है वो क्या होता वो distraction होता आप फिर आई वाले chapters तो distract हो जाते हैं hedgehog पर फोकस करना पड़ता तो वो फिर पढ़ने में न हमजा नहीं आता है फिर उसमें इसलिए signaling पहले ही आपको पूरी deal करवा दी गई है और एक एक करके देखे मैं आपसे connect करवा देरी हूँ कि भाई देखो वो वाली signaling है जो हमने पढ़ी थी वो वाली signaling यहाँ पे चल रही है मुबाशीर अभी फिलाल में जो result सामने आया है वो यह है कि center of the face पे बनती है जिसमें कि यह नाक का जो position होता है वो position तक यह ले लेती है मतलब कि यहाँ पे साफसा बोला जाए midline of the face would be reduced and single eye will be formed in the center of the forehead ठीक है तो यह एक ऐसा location है कि पूरे चेहरे के बीच में हो सकती है या फिर forehead के center में हो सकती है या नाक और forehead के बीच का जो portion है वहाँ पे देखी जा सकती है और अगर जनरल भाशा में कहा जाए तो पूरे face के center में पाई जाती है ठीक है यह एक case था चलिए दूसरा देखते हैं यह cyclopeia condition है sonic है जो का उमीद करती हूँ roll आपने समझ लिया होगा कि यह bilateral eye field बनाती है यानि एक field को दो हिस्सों में डिवाइड कर देती है ताकि दो आखे बने और अगर यह field divide ना हुआ तो एक ही आख बनती है जो कि आपने देख लिया cyclopeia condition में FGF8 के बारे में भी यहाँ पर mention कर दिया है इसको आप लोग go through कर लेंगे क्योंकि FGF8 का जो भी roll है वो just हमने देखा कि FGF की वज़े से क्या बन रहा था FGF की वज़े से ectoderm में LMAF बन रहा था और BMP4 की वज़े से क्या बन रहा था that is SOX2 बन रहा था ठीक है तो वही बताया गया है कि FGF8 जो है अपने receptor यानि FGFR से बाइंड करके जो है वहाँ पर आठीके सिग्नलिंग करवाता है उस आठीके सिग्नलिंग की वज़े से LMAF नाम के transcription factor का production होता है that is in the ectodermal area तो एक जो यहाँ पर important condition है experimental condition है वह में बता देती हूँ क्या किया गया FGF8 was shown to be sufficient for inducing lens forming by placing the FGF8 containing beads adjacent to the head ectoderm देखा गया कि FGF8 जो है इतना sufficient होता है कि यह lens induction करने में मदद कर सके इसको कैसे देखा गया इसको जो है FGF containing beads को जो है head ectoderm की adjacent side में रख दिया गया मतला place कर दिया गया जिसकी वज़े से क्या हो गया यह जो FGF8 को हमने express करवाया है head ectodermal area में वो ectopic expression है ectopic या नहीं normal expression नहीं है वो experimental expression किया है हमने this ectopic FGF8 induces the ectoderm to express the lens associated transcription factor called LMAF and produces ectopic lens हम सिर्फ यह देखना चाहते थे कि FGF8 क्या कर पा रहा है हमने पहले भी देखा था कि FGF8 की वज़े से जो है LMAF नाम का transcription factor बन रहा था हमने complete वाले detail वाले पाथे में देखा था तो अब हमने क्या किया कि FGF8 containing beads को हमने head ectodermal area में ले जाके adjacent area में ले जाके जो है express करवा दिया तो देखा क्या कि उस area में जो है FGF8 secret करके head ectoderm में फिर से LMAF का production करवा रहा है और LMAF के production की वज़े से lens का भी production वा आपे हो रहा है तो इससे यह चीज़ signify होती है कि FGF8 की मदद से lens का formation हो सकता है So FGF often work by activating a set of receptor tyrosyn kinase जिसकों कि हम fibroblast growth factor receptors कहते हैं यह एक experimental condition था जो कि again आपसे CSR में पूछा जा सकता है और इस experimental condition में कुछ बहुत ही blunder नहीं किया गया सिर्फ cross check किया गया कि भाई जो हम कह रहे हैं वो यह कर पा रहा है यह नहीं एक बर cross check करो तो उसी यह cross check किया गया अब यहाँ पे PAC6 के बारे में information है यानि paired box protein PAC6 is a paired box protein तेखे इसी को हम shortcut में PAC6 कहते हैं तो यहाँ पे PAC6 के बहुत से facts के बारे में mention है यह facts हमको पहले से ही पता है क्योंकि हमने बहुत कुछ पढ़ लिया है फिर भी एक बार go through कर लेते हैं ताकि कोई point हम से miss ना हो तो PAC6 क्या है? PAC6 important है क्योंकि यह head ectoderm को competent बनाता है ताकि inducer से आ रहे हुए inductive signal के लिए head ectoderm respond कर सके तो PAC6 actual में कहां पे express हो रहा है head ectoderm में या फिर ectoderm या surface ectoderm जो भी आप बूलना चाहें ठीक है? PAC6 को head ectoderm में ही देखा गया है जो की respond करता है optic vesicle के लिए और lens का formation करता है और इसको कहीं और नहीं देखा गया है other region of surface ectoderm मतलब in the in other body part other body part के ectoderm में इसको नहीं देखा गया है इसको सिर्फ head ectodermal area में ही देखा गया है यानि head वाले ectoderm में ही देखा गया है PAC6 important होता है competency provide करने के लिए that is in ectoderm अगर आप PAC6 का loss करवाद होगे कोई भी organism हो उसमें आई-lens का induction हो जाएगा या तो आई जो है reduce हो जाएगी PAC6 जो है एक important competence factor है जिसका nature protein है और जो transcription factor की तरह काम कर सकता है PAC6 transcription factor के पास दो DNA binding domain होते हैं PAC6 important होता है normal eye को form करवाने में nervous system को form करवाने में पैंक्रियास को form करवाने में nose development में इसलिए जब PAC6 का mutation होता है तो eye के साथ-साथ इन सब area में भी थोड़ा थोड़ा असर पड़ता है क्योंकि PAC6 सिर्फ eye में ही role play नहीं करता है ये nervous system में, pancreas में, nose development में भी मदद करता है इसलिए ये सारे area भी affected होता है अगर PAC6 mutate होता है तो SOFT2 PAC6 जो है ये मिलकर क्रिस्टलाइन जीन का expression करता है और PAC6 मदद करता है ये लेंस को differentiate करने में और किसलाइन जीन का activation करवाने में यहां पर optic vesical inducer की तरह काम करता है और PAC6 competent factor की तरह काम करता है देखा गया है mouse PAC6 gene जो है which is expressed in lens, cornea, retina of the eye and in the neural tube and in the pancreas mouse में ये देखा गया है कि PAC6 gene जो है lens में, cornea, retina, neural tube and pancreas में express होते है and PAC6 gene is similarly required for eye development in frog, rat and human और जिस PAC6 gene के हम यहां पर बात कर रहे थे, वो PAC6 gene जो है frog में, rat में and human में भी equally important होता है जैसा important हमने इस case में देखा था तो PAC6 is needed for the surface ectodorm to respond to the inductive signal from the optic vesicle ये सारे key points थे about the PAC6 जो की हमने पढ़े और जो काफी जादा important थे तो यहां पर रोल बताया गया है जैसे कि महां लीजिए PAC6 SOX2 का जब activation होता है तो आगे चलके जो है PAC6 SOX2 LMAF ये साब मिलके क्या करते हैं? ये साब मिलके lens placard का भी development करवाते हैं और साथी साथ delta crystalline gene का activation करते हैं जो कि आगे चलके lens की transparency को maintain करता है क्योंकि देखिए इस तरीके से SOX2 और PAC6 मिलके क्या करते हैं? delta crystalline gene के enhancer sequence पे जाके bind करते हैं और delta crystalline gene और other gene जो कि lens का formation कर सकते हैं उनका activation करवाते हैं तो इस तरीके से हम कहबाते हैं कि PAC6, LMAF and SOX2 protein are all needed for the transcription of crystalline in the lens crystalline gene का expression lens में करवाते हैं कि lens को transparency मिल सके तो आपने देखा होगा lens जो है वो transparent होते हैं तो इस ही transparency के लिए इसका mentioning किया गया है इसको आप लोग एक बार read कर लेंगे अभी तक जितना कुछ मैंने पढ़ाया उसी को यहां पर define किया गया है कुछ और नहीं हो सकता है काकी सारे point आपको इसमें repetitive भी मिलेंगे मारा last portion आता है mutation and experiment case ठीक है यह last portion है इसके बाद और दो slide है लेकिन उसमें mutation and experiment है अब दियान से सुनेगा ऐसे वाले area से questions आते है mutation cases important हो जाते है आई-lens के case में बहुत interesting interesting break चाहिए क्या? ब्रेक चाहिए तो ब्रेक लेगी जे 2 minute का शुइता जी ने जो है संत्रे और चेरी के साथ ब्रेक मांगा है ठीक है ठीक है कोई दिक्कत नहीं है ब्रेक लेगी जे भाई साब यह पानी किसा ठंडा होगी है रखे रखे चिल्ड वॉटर नहीं साइक्लोपिया कंडीशन में नोज भी प्रॉपर डंक से फॉर्म नहीं होते पूरे चेहरे पे एक ही आँख दिख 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 नोज के जो ब्रिजस होते न वह आपको नोटिस पे नहीं आएंगे कहां पिल्वार अके अनना परे बताओ सब्सक्राइब नोज आप एक काम कर सकते हैं यह जो भी हम चाप्टर पढ़ता है ना उसका एक आउटलाइन आप बना सकते हैं उस चाप्टर में कनेक्ट करके लिए कि आपने क्या पढ़ा मतलब फ्लो डाइगरम में उससे क्या होगा आप स्लाइड तो पढ़ेंगे पुरा कंसेप्ट गेन करने के लिए लेकिन वो जो आप आउटलाइन बनाएंगे ना वो आउटलाइन आपको चाप्टर से कनेक्टेड रखेगा यह आप कर सकते हैं जैसे मैं नोट्स बनाने के लिए आपको मना किया मेरे स्पेशली डवाय के लिए क्योंकि डवाय में बहुत से मतलब कंसेप्ट वाले बहुत से डिटन पोर्शन है ठीक है तो उससे आप कितना नोट्स बनाएंगे नोट्स बनाने के चेकर में में पॉइंट आप लूज कर देंगे तो आप आउटलाइन वाले नोट्स बना जा रहे हैं ठीक है और मैं ऊपर स्क्रॉल करती हूँ फिर से मुझे बाइडिफॉल्ट नीचे लेके चला आता है यह चाट बॉक्स मैं देख नहीं पाती हूँ क्यतना यह सर्वाइब दो रहे करेगा बीद करने की बाद तो तब आई गया है जब यह सर्वाइब करेगा हाँ यार को मन कोल्ड हो गया है क्या करें हंड आए और आपको बिमार करके ना जाए ऐसा कभी होता है देखिया आयुशी आक्च्वल में हम यहां पर सौनिक हैजोग के बाएं में पढ़ रहे हैं तो हमें यह पता है कि यह आई को कैसे अफेक्ट करेगा ठीक है अब यह बॉड़ी के और किसी पार्ट को कैसे अफेक्ट करना है यह हमारे लिए बताना मुश्किल है अब उसके लिए आप यह क्या कर सकते हो आप साइक्लोपिया कंडिशन पर केस स्टडी पर सकते हो अगर आपको इतना मतलब इंटरेस्ट आ रहा है कि और कौन-कौन से बॉड़ी पार्ट नहीं बनेंगे या कैसे बनेंगे या क्या और डिफेक्ट आएगा यह information बुक में नहीं मिलेगी क्योंकि बुक फोकस कर रहा है कि एक जीन है जो काम नहीं करेगा तो साइक्लोपिया हो जाएगा हमारा इंटरेस्ट भी वही तक है अब आपको साइक्लोपिया स्पेसिफिक कंडिशन अगर जानना है कि कैसे क्या होगा तो देखे एक हो सकता है एक जो फीटस बॉन हुआ उसमें ये डिफेक्ट मिला दूसरा फीटस बॉन होगा तो शायद उसमें कुछ एडिशनल डिफेक्ट या एडिशनल कुछ औरगन बनने के बाद डिफेक्ट देखा जा सकता है क्योंकि इंडिविज्वल टो इंडिविज्वल डिफेक्ट के मामले में थोड़ा बहुत वेरियेशन आता है ऐसा नहीं है कि एक जीन जो मेरे में जो प्रॉब्लम करेगी वो सेम प्रॉब्लम आप में भी करे नहीं हो सकता है मेरे में वो प्रॉब्लम 40% तक करे आप में वो प्रॉब्लम 80% तक भी कर सकती है तो इंडिविज्वल टो इंडिविज्वल वारी करता है तो अगर आपको और detail में जानने का मन है कि इसमें और क्या effect होता है या और क्या organ देखने को मिल सकते हैं तो जितना मेरा experience कह रहा है अगर ये condition multiple infant पे देखी गई है तो सब पे आपको थोड़ा बहुत variation देखने को मिलेगा तो आप अपने end से cyclopeya पे case study पे case study को आप थोड़ा पढ़ सकती है तो आपको detail जानने को मिल जाएगा defective इंसान को monster बोलते थे अब देखिये क्या है ना जहां पे लोगों के पास किसी fact के बारे में reason नहीं होता है तो अकसर उसको कुछ ऐसी चीज़ों से जोड़ दिया जाता है ना जिसका reality के साथ शायद दूर दूर तक रिष्टा ही नहीं होता है आज भी अगर आप villages area में चले जाएगे तो वहाँ पे बहुत से ऐसी चीज़े हैं जो की चली हुई आ रही है और अगर आप उनसे reason पूछोगे ना कि इसको ऐसा ही क्यों कहते हैं तो आज के टाएप पता नहीं पहले को लोग कहते थे हम लोग भी कहते हैं मतलब जादातर चीज़ों के पीछे उनको reason नहीं पता है लेकिन हाँ कुछ-कुछ चीज़ें जो वो मानते हैं वो सही है में भी उनको reason नहीं पता हूँ बट आज के टाएप हमको reason पता लेकिन कुछ-कुछ चीज़ें अभी भी वहाँ ऐसी follow होती है या बताई जाती हैं जिसके पीछे कोई logical reason नहीं था मैं blind case कैसे होता पढ़िये blind case कैसे होता दुरगा जी अंदर जब उतसुकता है किसी चीज को जानने की तो एक बहुत ही अच्छी चीज है जिसको वर्दाम की तरह आपके सामने रखा गया है वो कौन है गूगल बाबा ठीक है एक बड़ा अच्छा गाना है गूगल गूगल मै बुल बूल गूगल यू आर सो ब्यूटिफुल वेरी कूल ठीक है तो गूगल बाबा के पास जाए और आपने हर एक दूविदा का जो है सामधान पाईए जितनी भी सुपता आपके मन में उठती है यह कैसे होता है वो कैसे होता है जस्ट टाइप गूगल कि ब्लाइड परसन के पीछे what is the reason what is the reason behind blindness आपको जवाब ही जवाब बिलेंगे लेकिन प्रॉब्लम क्या है आप अपने एंसे सर्च नहीं करेंगे तो आप कभी भी खुद को educate नहीं कर पाएंगे है ना तो गूगल कीजिए जितने भी दो विधाएं आती है आपके दिमाग में यह क्या हो सकता है वो क्या हो सकता है वो कैसे होता है ऐसा कैसे होता है किसी के जो hair है वो काले क्यों दिख रहे है किसी के golden क्यों दिख रहे है सबका सबका जवाब है गूगल के पास search तो कीजि तो इतना नहीं पता मुझे ये finger projection क्या है, है ना, मैं कोई ऐसा डॉक्टर नहीं हूँ जिसने इसको examine किया है, मैं बस एक case study को समझाने वाला एक teacher हूँ, जो आपको case study समझा रहा है, अब इसके, इसमें और क्या-कया defect आएंगी, ये थोड़ी मुझे पता है, मुझे बस इतना समझते हैं, हो गया ना, break, मज़ने लिए, वापस आओ, मुटेशन के समझते हैं, फिर फटा-फट से हमको बीस मिन में chapter खतम करना है, फिर question भी है, बता हो तरह, पैला mutation case क्या है, अगर Pax6 gene में, homozygous mutation हो जाए, homozygous mutation, यानि उसके दोनों ही allele, जो है, एक तरीके से mutate हो failure of lens induction, सीधी सी बात है, भाई, Pax6 के दोनों ही gene mutate कर दिया है, मतलब Pax6 पूरा ही non-functional हो गया है, जिसके वज़े से क्या होगा, eye नहीं बनेगी, nose नहीं बनेगा, lens नहीं बनेगा, काम खतम, no Pax6, no lens, no eyes, no nose, that isn't mouse, लेकिन Pax6 का अगर heterozygous mutation हो है, मतलब एक gene mutated होई है, द का mutation हो जाए, mainly homozygous condition में, तो एक ही आँग बनती है, वो भी center of the face पे, जिसे हम cyclopia condition कहते है, और इस तरीके से जो है, हम ये भी देखते हैं, कि अगर Pax6 deficient कोई organism है, मतलब उसमें Pax6 पाया गी नहीं जाता है, तो उसमें जो iris होती है, वो reduce हो जाते है, या बिलकुल ही नही ही पाया जाती है, और ऐसे condition को हम any radia condition कहते है, you can see here कि this is an any radia condition, this is in xenophas and this is in human, any radia condition किस तरीके से देखा जाता है, इसमें iris जो है, दिर दिर reduce होने लगी है, तो इसको हम कहते है, any radia condition, ये एक important है, ठीक है, ये सारे के सारे, ये जो fourth वाला sonic है जो का case है, ये हमने पिछले व portion है, ठीक है, अगला, अब एक experiment किया गया, ठीक है, experiment में क्या किया गया, देखिए, experiment से ये जानने को मिला कि Pax 6 must be functional in the surface ectoderm for it to form the lens, इससे ये conclusion मिला था कि Pax 6 को surface ectoderm में present रहना चाहिए, तभी lens बनेगा, तो case 1 में क्या किया गया, ये लिया गया, ये जो है, ये mouse, head ectoderm from Pax 6 mutant rat, यानि ये Pax 6 mutant है, Pax 6 mutant यानि इसमें Pax 6 नहीं पाया जाता है, तो इस mouse में से head ectoderm लिया गया, ठीक है, इससे ले लिया गया head ectoderm, और ये एक wild type mouse है, जिससे optic vesicle लिया गया, तो देखिए, optic vesicle तो wild type से लिया गया है, लेकिन head ectoderm Pax 6 mutant से लिया गया है, तो क्या इस no lens were formed यानि Pac-6 deficient mice था यह hence इसमें एनिडिया condition देखने को मिलेगा lens proper यह से फर्म नहीं होगा और iris भी reduce हो जाएगा दूसा mutation case दूसा experimental case क्या देखा गया इस बार भी Pac-6 mutant लिया गया लेकिन इस Pac-6 mutant से optic vesicle लिया गया और wild type से head ectoderm लिया गया तो देखिए Pac-6 mutant का optic vesicle तो एकदम normal होगा युकि उसमें Pac-6 नहीं है optic vesicle तो normal एकदम तो इससे optic vesicle लिया गया और wild type से head ectoderm लिया गया तो भाई मतलब दोनों ही तो ठीक ठक चीजे हैं तो hence क्या होगा lens form हो गया यह दो experiment में बताया कि Pac-6 का surface ectoderm में functional रहना बहुत जरूरी है अगर हमें सही lens formation करना है तो यह जो है experiment से हमको Pac-6 के importance के बारे में पता चलता है ओके यूमन और माइस हेटरोजाइगस for the loss of function mutation in Pac-6 have a small eyes इसके अलाबा देखा गया human और माइस में अगर Pac-6 का heterozygous mutation हो जाए मतलब कि Pac-6 का loss of function mutation हो गया वो भी heterozygous मतलब कि एक gene mutate हुआ है दूसरा ठीक है उस case में क्या होगा small eyes बन जाएगी लेकिन अगर उसका homozygous mutation हो जाए mice and human में in fact in drosophila as well तो उसमें eyes जो हैं वो बनेंगी ही नहीं और बिल्कुल वैसा हमें को देखने को मिलेगा जैसे कि हमें Rx mutant के case में देखने को मिलेगा था ठीक है Rx mutant में भी eyes नहीं बनी थी ओके चलो आज का last portion है that is your mutation case तो क्या किया गया देखिए optic vesicle लिया गया यह surface ectodorm का लिया गया यहां बताया गया कि lens बनेगा या नी तो optic vesicle अगर Y type से लिया गया है और surface ectodorm भी Y type से लिया गया है तो सीधी सी बात है यहां पे lens बनेगा ठीक है उसके बाद optic vesicle जो है वो Pax 6 mutant से लिया गया है और surface ectodorm Y type से लिया गया है तो again क्या होगा यहां बनेगा क्योंकि यहां पे Pax 6 mutant से लिया गया है तो उसका optic vesicle तो नॉर्मल है अब optic vesicle Y type से लिया गया surface ectodorm Pax 6 mutant से लिया गया तो सीधी सी बात है lens नहीं बनेगा यहां कि surface ectodorm उससे लिया गया है जिसमें Pax 6 ही नहीं पाया जाता मतलब इसके surface ectodorm में there will be no Pax 6 तो lens नहीं बनेगा और अगर optic vesicle भी यहां पे हमने Pax 6 mutant से लिया और surface ectodorm भी Pax 6 mutant से लिया है तो again lens नहीं बनेगा तो आप देख सकते हैं कि wild type condition और mutated condition में क्या difference है human का case यह रहा mouse का यह रहा, zebrafish का यह रहा and Drosophila का यह रहा सब में अगर Pax 6 का mutation हो जाए तो lens नहीं बनेगी तो यह सब के सब organism दिखेंगे कैसे वो चीज यहां पे बता के रखेंगे जावाद है समीर जी, blue eyes hypnotize कर दिये मैं नूँ चलो हाँ जी, clear है यह तो इसके साथ जो है हमारा islands का chapter खतम होता है दो तिन एक्स्टा स्लाइट साड कर दी गई है उसको आप पढ़ लीजेगा और दो पढ़ा हुए portion ही वहाँ भी डालके रखे गए है तो हमको जानने को क्या मिला अगर हम फटा-फट से एक समरी ले तो शुरुआत हुई थी हमारी कहां से शुरुआत हुई थी हमारी that is your कौन सी लेयर जो है कौन सी जॉम लेयर आई लेंस बनाती है that is ectodom बनाती है ठीक है फिर हमने देखा था आई फिल्ड का स्पेसिफिकेशन होता है with the help of with the help of what with the help of noggin, otx2, et, rx, pax, 6-3, socks2 इन सब की वज़े से आई फिल्ड का स्पेसिफिकेशन होता है मतलब आई फिल्ड बनती है अब उस आई फिल्ड वाले एडिया में क्या होगा उस आई फिल्ड वाले एडिया में सबसे पहले एक आई फिल्ड बनेगा अब क्या बनेगा अब ऑप्टिक वेसिकल बनेगा किससे ब्रें ब्लजिंग आउट करेंगे उससे बन जाएगा ऑप्टिक वेसिकल क्या करेगा ऑप्टिक वेसिकल एंटिर एरिया में पाये जाने वाले ectoderm को induce करेगा, किसकी मदद से, BMP4 and FGF8 की मदद से, ये induction के कारण क्या होगा, जो ectoderm होगा, वो lens placard में बदल जागी, अब ये lens placard क्या करेगी, और ectoderm की पास एक और feature है, कि वो competent होती है, वो specifically competent होती है, क्यों? क्योंकि इसमें Pax6 पाया जाता है, अब ये जो lens placard बना है, ये lens placard क्या करेगा, optic vesicle को induce करेगा, कि भाई, optic cup बना दो, और optic cup आगे चल के differentiate होके, जो है, retina बना लेगा, और pigmented layer बना लेगा, और इस तरीके से हमार पास complete lens बनके ready हो जागी, साथी साथ हमने देखा, कि बहुत से facts हमने देखे, कि Pax6, FGF8, BMPs, ये कर क्या रहे हैं, और उसके साथ-साथ हमने देखा mutation cases, जिसमें कि हम ये जान पाए, कि Pax6 बहुत ज़रूरी है, अगर lens properly form करना है, साथी साथ हमने sonic hedgehog का roll देखा, जो कि एक single eye field को bilater eye field में divide करती है, ताकि हमारे चहरे पर दो आखे बने, और अगर ये mutate हो जाए, तो चहरे पर दो आखे ना बनकर, एक abnormal condition arise हो जाता है, जिसे हम cyclopya condition कहते हैं, जिसमें कि क्या होता है, सिर्फ एक ही आख जो है, फूरे चहरे पर बनके आजाती है, और उसके साथ साथ हमने देखा, बहुत से mutation case, बहुत से experimental case, कि अगर कोई gene रहे और ना रहे, या कम present रहे, तो क्या-क्या effect देखने को मिरता है, हाँ जी, clear? Yes, चलो, तो कुछ question कर लेते हैं फटा-फट से, question read out कीजी, और answer जो है, आप comment section में बताएंगी, जब मैं कहूंगी, तभी answer जो है, आप comment section में post की जगा, ऐसे नहीं, और आपके बहुत से ऐसे सवाल भी है, जिसका clearance तब हो जाएगा, जब यह मेरी दीवई slide आप read out कर लोगे, ठीक है, तो एक बार अच्छे से read out कीजी, उसके बाद कोई doubt आता है, तब पूछे, चलो, answer बताओ, उसके बाद कर बार अच्छे से यहाँ में Haiyaёт है, गलाएदा है जोग पातवी इस एक्स्रेमली इंपॉर्ट जी इंपॉर्त इंपॉर्ति इस बॉर्ट इंपॉर्टिब्रेट लिम दम्ट दॉप्में neural differentiation facial morphogenesis in accordance with the above statement what would happen in the mice that are homozygous for the mutant allele of sonic hedgehog sonic hedgehog ka homozygous mutation हो गया है mutant allele पाया जारा है तो क्या होगा limb would form normally but the mice would have a facial abnormality limb normally form होगा लेकिन mice में जो है facial में problem होगा गलत आपको याद होगा हमने hedgehog पाते में बात की थी कि sonic hedgehog जो है यह pinky finger बनाने में मदद करता है तो limb कैसे normal form होगा गलत next midline of the face would reduce and single eye would form in the center of the forehead बिल्कुल सही जिसको की हम cyclopia condition कहते हैं I would form normally but digit would be malformed no mutation of sonic hedgehog may activate tumor formation if patch protein can inhibit the smoother protein गलत हमारा answer क्या हो गया हमारा answer हो गया that is your 2 अगला सवार हमारा रहा और हम एarnos हम कह Hayए cold हम झाल झाल आपना अंसर दे सकते हैं आप कमेंट सेक्शन में आपको बदाना है टू स्टेटमेंट पहला पैक्शिक्स में अप्टिक वेसिकल कॉंपिटेंट करता है नहीं है एक्टोडम को करता है ये क्या हो गया ये हो गया फॉल स्टेटमेंट नेक्स्ट देखिए दो आप्टिक वेसिकल कान इंड्यूज एनी पाट ओफ हैड एक्टोडम तो फॉर्म था नैसल अंड आप्टिक स्टक्चर द्यू तु तु प्रेंस अप्टिक्स अच्छा एड्टोडम तो competent है राइट क्यूंकि प्रेंस थे तो आप्टिक वेसिकल जो है है एड्टोडम के किसी भी पाट को इंड्यूज कर सकता है नहीं ये एंटीर पाट को ही इ बिल्कुल सही, true next, apart from optic vesicle the head ectodum may also be induced by BMP and FGF so the Pax6 is not exclusive for the lens formation, बिल्कुल सही अकेले काफी नहीं है ये बाकियों के साथ ये मिलके करवाता है तो C and D के basis पर जो हम second option पर move कर सकते हैं ठीक है अचा, question को बच्चे बोल रहते हैं मैं annotation के साथ मत दो इसलिए मैं question का explanation जो है यहां से erase कर दे रही है चलो एक मिनुटा जो, इसका answer हम B लेके ही चल रहा है चलो, अग्ला सवाल जो, प्या है झाल झाल लास्ट वाले क्वेशन में कुछ गर्बड़ी, इस क्वेशन के बाद हम फिर से वापस से देखनें I think उसमें B statement भी सही होगा, क्यूंकि head ectoderm तो anterior में ही पाया जाता है, right? तो बोला है, any part of head ectoderm, तो I think B statement सही होगा. क्यूंकि head ectoderm का location anterior ही होता है, तो वहाँ पे anterior mention नहीं भी करने से I think हम consider कर सकते हैं, क्यूंकि head mention कर दिया है और head तो head जब mention किया है, तो obviously that will be in anterior चलिए देखते हैं, इस question के बाद आपर से उस question को देखते हैं I think उसमें B, C, D, तीनों ही options होगे इसका answer दीजिए, comment section में बढ़ना भी तो बनता है, अभी हमने पढ़ाता कि पैक्सिक जो है Nose, Pancreas, आइज यह सब बनाने में मदद करते हैं क्या बोला गया है देखिए following are some statement given for vertebrate eye lens induction ठीक है eye lens induction के लिए कुछ statement यहां दिये गए है आपको बताना है correct statement पहला है pair box 6 gene यानी pack 6 is a transcription factor synthesizing specific vision of head surface ectodome true statement A सही है ठीक है यह सही है तो देखे यह हट गया यह हट गया इसमें यह नहीं है pack 6 is security by optic vesicle गलत it is security by head ectodome भी हट गया C देखिए optic vesicle serve as a inducer for the competent head ectodome बिल्कुल सही यह inducer की तरह काम करता है C भी सही हो गया D देखिए studies on amphibians suggest that the first inducer of the lens may be the foregut endodome and heart forming mesodome तो यह statement सही है although यह statement को हमने directly नहीं पढ़ा हमने diagram की मदद से पढ़ा था मैं आपको दिखा देती हूं यह देखिए ठीक है अगर आप इसको पढ़ेंगे नहीं तो यहां पर यह देखिए यहां पर साफसा mention है the sequence of amphibian lens induction postulated by the experiment on the embryo of xenopus levis unidentified inducer जिसको क्या कहा गया है possibly the foregut endodome and the cardiac mesodome किसमें? xenopus में so xenopus में inducer का कौन काम कर रहा है inducer का काम कर रहा है foregut endodome and cardiac mesodome जिसकी मदद से OTX2 transcription factor का जो expression होता है वो head endodome में होता है during the late gastrula stage अब अगर यह statement देखते हैं तो यही statement यहां question में भी डाला गया है right studies on amphibians suggest that the first inducer of the lens may be the foregut endodome and the heart forming mesodome देखे exact वही statement copy paste कर दिया इन्होंने यह क्या हो गया? यह हो गया true next देखिए the gene for lens protein get induced in the surface ectodome of optic vesicle यह तो statement ही गलत है, English ही गलत है देखे क्या बोला है gene for lens protein get induced in surface ectodome of optic vesicle optic vesicle का surface ectodome क्या होता है बई? एक optic vesicle है, एक surface ectodome optic vesicle का surface ectodome कहां से होता है तो यह पूरा ही गलत statement है इनकी तो English ही यहाँ पर गड़ देखे के रखी है तो देखा जाए तो A, C, D यानि पहला statement हमारा सही हो जाता है तो जो हमारा last question है, इसमें देखे क्या बोला है तो यह statement देखा जाना तो यह statement भी true है क्योंकि head ectodome obviously anterior side में ही पाया जाता है right, posterior side में तो पाया नहीं जाता है तो head ectodome, जब already head ectodome बोल दिया है मतलब वह anterior की तरफ ही बोल रहा है तो वहाँ पर Pax 6 है अब Pax 6 का nature क्या होता है Pax 6 का nature होता है कि भाई, वो nose भी बना सकता है वो eye related structure भी बना सकता है अभी अभी हमने पढ़ा था तो यह कह रहा है कि optic vesicle जो है वो head ectodome के किसी भी part को induce कर सकता है क्योंकि उसके पास Pax 6 होती है ताकि वो optic structure and nasal structure बना सके तो देखा जाए तो यह statement भी जो है somehow true है तो यह भी true है, C भी true है और D भी true है D वाला भी तो statement हमने अभी अभी पढ़ा था देखिए जो पता नहीं कोई बच्चे थे जो बोड़ रहे थे मैं D गलत है D गलत नहीं है D यहाँ पे हमने अभी जस्ट पढ़ा था कहा गया, यह देखिए साफ साफ बोला है तो कहते is, जैँडिख थिवा बन प्री बन ये अघ्टी रहे फाल का лиमी औ tyranny खर थे यही प९। पूरा स्टेटमट कॉपी पिस्ट कर दिया इन्होंने उरी पूरा काुरा स्टेटमें यह पूरा स्टेटमं शेट में पूरा स्टेटमें तो यानि यहाँ पर B, C and D तीनों ही स्टेट्मेंट सही हैं. Where is the presence of Pax-6? शुबरो जीत, seriously? Pax-6, Pax-6 के वार में, Optic Vesical Induce Any Part of Head Ectoderm बोला है. Head Ectoderm के किसी भी पार्ट को जो है, Pax-6 Induce कर सकता है, due to the presence of Pax-6. तो बिल्कुल सही है. Head Ectoderm में इसके presence बताई गई है. ताक्षी, यह question जो है, यह question एक्चुल में गलत दिया गया है, मतलब options गलत दिये गया है. इसके options पही होने चाहिए थे B, C, D. यह challenging question था. 2012 में यह challenging question था. इसके जो answer होते हैं, वो होता B, C, D. यह नो यह statement सही है. अब कोई बच्चा, अगर आप बोड़े में, वो तो Ectoderm में होता है. बाई, Head Ectoderm, Surface Ectoderm, और Ectoderm, यह तीनों को हम interchange basis पे use करते हैं. Head Ectoderm का मतलब होता है, Head वाला portion, जहां पे Eyes बनने वाला हो, उद्धर के Ectoderm की बात हो रही है. Okay, चलो. आगे बढ़ते हैं, next question पे. यानि यह वाला statement जो मैंने लिखा था, यह सही ही लिखा था. 2, 3, 4, 3ों में से, कोई भी option सही हो सकता है. चलो, अगला सवाल. आगे बढ़ते हैं, आप लोग के पास ही चली जाएगी. जो भी आपको slide देखनी है, आप लोग के पास जब जाएगी, तो उसको एक बार read out कर ली जगा. अभी हमको question answer कर लेने दीजिए. Otherwise यह chapter नहीं हो पाएगा. Slide आप लोग के पास ही जाएगी, तो आप लोग अपने answer उसको read कर लीजिएगा, जिनको भी slide देखनी है. चली answer दे सकते हैं आप comment section में? आप को बताना है, पहला है, लेन्स का इंडक्शन हम तब भी कर सकते हैं, अगर आप्टिक वेसिकल ना रहे, बस हम head ectoderm को prime कर देंगे anterior neural plates से, जो की क्या है? जो की गलत statement है. Next, optic vesicle, obviously वो भी जरूरी है, right? Optic vesicle can induce the presumptive trunk ectoderm to form the lens. Trunk में पाये जाने वाले ectoderm को optic vesicle induce कर सकता है, lens बनाने के लिए. ये question उस experiment पे आए है, जो भी अभी हमने थोई देर पहले देखाता है, ये भी गलत. Next, only the head ectoderm can respond to the direct signal from the optic vesicle, optic vesicle to form the lens. बिल्कुल सही true. Next, the anterior neural plate prime the head ectoderm via the BMP4 and FGF8 prior to the signal from the optic vesicle. बिल्कुल ये भी सही है. True. जो कि हमने देखा था, जहां पर PAC6 के exclusive ना होने की बात कही गई थी. So, with this, we can go with the, that is option 1. आज का last question. शिवाने जी, क्या हो गया जी? इंप्रिंटिंग कप पढ़ाएंगे मैम. ये डेवलोप्मेंटल बाल जी में इंप्रिंटिंग कहां से घुशाई है? Prime the head का मतलब हो गया कि उसको experience देना, exposure देना. Imprinting आपके evolution का पार्ट है. Yes, animal behavior में पढ़ेंगे. एक animal behavior हम class में भी पढ़ रहे हैं, फिल्हाल में. चलो, answer दे सकते हैं आप comment section में. देखते हैं क्या बुला गया question में. Lens formation requires sequential event whereby the anterior neural plates signal the anterior ectodorm to promote the secretion of Pax6 which render the anterior ectodorm more receptive to secretion from the optic vesicle. The above can be best explained by which of the following phenomena. अरे भाई, ये तो पूरा copy-paste किया गया है. देख रहे हैं, आप प्रू किया बद दिखाती हो मैं. इसलिए न, बाई हो मैं ये एक चीज बड़ी अच्छी होती है. ये देखिए. की-point वाला का आगया हमारा? Yes. ये देखिए. पूरा A to Z ये वाली लाइन copy-paste कर दी गई है. आप से पूछ दिया गया है, इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं, induction and competence. राइट? पूरी copy-paste कर दी गई है ये लाइन. तो ये एक बढ़िया रहता है. तो आप इसके क्या कहते हैं? इस phenomenon क्या कहते हैं? instructive interaction only नहीं, epithelial mesenchymal interaction नहीं, permissive interaction भी नहीं. induction and competence कहते हैं. ठीक है? फिर इसके साथ जो है हमारा ये वाला portion done हो जाता है. लो जी, खताम. हमने जो हैं, आपकी आँखें बना दी. मतलब लेंस बना दिया. ओके. ओके, चलो फिर. तो मिलते हैं आप से कल की class में. कल हम एक नया chapter शुरू करेंगे. कल और भी interesting वाले part जो हैं, शुरू होंगे. कल से लेकर हम 3 दिन तक, I think, C.E.L.E.G.N. ही पढ़ेंगे. ठीक है? तो, इसको अच्छे से revise कीजिए. और term note, I think, आप बना रहे होंगे. term notes, note कर रहे होंगे. और जैसे मैंने कहा, एक और चीज कीजिए. flow chart बनाईए. flow chart में पूरे chapter को summarize कीजिए. उससे क्या होगा? उससे आपको revise करने में असानी होगी. उससे आपको connectivity रहेगी, कि भाई, किस में कौन सी चीज जूड रही थी, और किसको activate करवा रही थी. तो, flow chart रहने से, it will be great. follow up के लिए. बारिशा, बारिश शुरू होगी. अदे, एक तो ठंड, उपर से जिन्दिजी ठंड और उपर से ये बारिश. ऐसी परिशान है, अब ये और ठंड बढ़ जाए.